Hello everyone, welcome to OnlyIAS। स्वागत है आपका हमारे सेशन में जहां हम मॉडर्न हिस्ट्री को स्टार्ट कर रहे हैं। इससे पहले एक ओरिएंटेशन सेशन इसका हो चुका है जहां हमने ब्रॉडली डिस्कवर किया था रेलेवेंस ऑफ मॉडर्न हिस्ट्री, किस तरह से अप्रोच होनी चाहिए, बेसिक सोर्सेज कौन-कौन से हैं और कैसे रिवीजन करना है।
आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा जो कि हमारे तेजस प्रोग्राम के बारे में। प्रीलिम्स आने वाला है और स्टूडेंट्स को बहुत दिक्कतें आती हैं इतना बड़ा सिलेबस इतने कम टाइम में कवर करने के लिए। तो एक ऐसा कोर्स जो पूरी तरह से ऑप्टिमाइज्ड है आपकी प्रीलिम्स प्रिपरेशन के लिए, वो है Tejas Prelims Crash Course 2022, जिसके अंतर्गत आपको 250 घंटों से भी ज़्यादा का वीडियो लेक्चर्स मिलेगा, जिसमें हम कवर करेंगे N C E R Ts, proper test हर एक लेक्चर के बाद, full length test series, prelim study material और करंट अफेयर्स। यहाँ हमारी कोशिश है कि आपको हर वो एंगल से प्रिपरेशन करवाई जाए जो इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के लिए, जिसमें चाहे वो एलिमिनेशन टेक्निक्स हो, प्रीलिम्स की स्ट्रेटजी हो, या फिर प्रॉपर वेल ऑप्टिमाइज्ड लेक्चर हो टू द पॉइंट तरीके से, जहाँ अगर आप किसी वजह से अभी तक रिवाइज नहीं कर पाए अपने पोर्शंस को, या आपको लग रहा है कि आपको एडिशनली स्ट्रक्चर तरीके से पढ़ना चाहिए जहां आपको एक फीडबैक मिल पाए, एक मेंटरशिप मिल पाए, तो उसको ध्यान में रखते हुए हमने ये कोर्स लॉन्च किया, जिसकी सारी डिटेल आपको बहुत जल्द इसी चैनल पे मिल जाएगी। तो स्टे ट्यून्ड ऑन OnlyIAS।
जैसे आपको पता है ये कोर्स स्पेसिफिकली, अ, प्रीलिम्स को टारगेट कर रहा है और एक तरह से ये एक Crash Course है। और Crash Course की बेसिक कहानी ये होती है कि जो कंटेंट है वो आपको कम से कम टाइम में ऑप्टिमाइज करके प्रोवाइड कराना, ये हमारी कोशिश है। तो ये जो लेक्चर सीरीज़ है मॉडर्न हिस्ट्री की, यहाँ हमारी कोशिश है कि प्रीलिम्स में आने वाली जो संभावना है जिन टॉपिक्स की, उनको पूरी तरह से कवर किया जाए। और मॉडर्न हिस्ट्री स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि जो पैटर्न रहा है अगर पिछले 3-4 साल का देखें तो 2018 में ऑलमोस्ट 12 क्वेश्चन मॉडर्न हिस्ट्री थे से थे, 19 में 5 थे, 20 में 6 थे, 21 में 7 से 8 के आसपास क्वेश्चन थे मॉडर्न हिस्ट्री से। खास बात यह है कि जो आप 7 क्वेश्चन देखते हैं ना मॉडर्न हिस्ट्री के, वो उनको कवर करने के लिए बहुत कम टाइम इन्वेस्ट करना होता है। और अगर आप देखें, अब जैसे 7 क्वेश्चन या 7% के आसपास जो आपका ये पार्ट बन रहा है मॉडर्न हिस्ट्री का, ये आप बहुत ही कम टाइम में कवर कर सकते हैं क्योंकि आपके सोर्स लिमिटेड है मॉडर्न हिस्ट्री के और क्वेश्चन आने पक्के हैं। फॉर एग्जाम्पल लेट्स से अगर आप, मैं आपको अगर इसका एक ओरिएंट वो दूं, एक बेसिक कहानी, तो आप देखिए अगर आप एक भी करंट अफेयर्स की मैगजीन किसी मंथ की पढ़ते हैं, ठीक है, मान लीजिए अब, अ, जुलाई अगस्त के करंट अफेयर्स पढ़ रहे हैं, तो आप अमूमन मेरे हिसाब से 250 पेजेस कवर करेंगे। और कई बार ऐसा होता है कि 250-300 पेजेस में से कुछ नहीं आता, जीरो क्वेश्चन आस्क्ड, पर करने तो पड़ते हैं, महीने के करंट अफेयर्स करे जाएंगे। लेकिन जो कोर सब्जेक्ट है जिनकी बातें यहाँ की गई है, modern history, polity, environment, Indian economy, ये सोर्सेस डिफाइंड है कि भाई यहाँ से बहुत से क्वेश्चंस आएंगे।
तो मतलब अगर आप मॉडर्न हिस्ट्री का ये कोर्स सिलेबस खत्म करके जाते हैं तो क्वेश्चन आने पक्के हैं, पक्के क्वेश्चन आएंगे और मुश्किल हो सकते हैं, पर आपको पता है कि हाँ ये मेरे पोर्शन से आए क्वेश्चन। तो इसलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि जो कोर सब्जेक्ट है उनको कवर करें। करंट अफेयर्स इज इंपॉर्टेंट, मैं ये नहीं कह रहा कि इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हमें जो कोर टॉपिक्स है उनको ढंग से कवर करना चाहिए। अब बात करते हैं इस टॉपिक की जो मॉडर्न हिस्ट्री है, प्रोबेबली शुरू कहाँ से होता है। तो Advent_of_Europeans से लेके हम कवर कर रहे हैं इंडियन इंडिपेंडेंस स्ट्रगल तक, जो ओरिएंटेशन लेक्चर्स में ऑलरेडी डिस्कशन हुआ था कुछ स्टूडेंट्स के साथ हमारी। तो यहाँ फोकस है कि इसको टू द पॉइंट रखा जाए। आपको कंटेंट ऑलरेडी मिल चुका है या मिल जाएगा, उसमें आप उसको बेहतर तरीके से रिवाइज करिए। सभी चीज़ें ढंग से हाईलाइटेड हैं, बॉक्स्ड हैं। ये लेक्चर स्पेसिफिकली उन पॉइंट्स पे केटर करेगा जो कॉन्टेक्स्ट वाले क्वेश्चन बन रहे हैं, ताकि जो बाकी सोर्सेज हैं, अगर बिपिन चंद्रा हो गई या बी एल ग्रोवर हो गई, ऐसी किताबें आपको ना पढ़नी पड़े। स्पेक्ट्रम के लिए आपके पास टाइम नहीं है क्योंकि वो नई जो एडिशन है वो काफ़ी मोटी है। तो आप ये लेक्चर सीरीज़ पूरी देखिए, नोट्स को रिवाइज करिए और अपने वैल्यू को एड ऑन करते रहिए। I hope कि जो भी पोर्शन है वो पूरा कवर होगा इसमें, क्योंकि यूपीएससी कोई गारंटी कोई लेता नहीं कि सब कुछ कवर किया जाएगा, पर हमारी पूरी कोशिश है कि जो भी मॉडर्न हिस्ट्री पार्ट में क्वेश्चन बनने के चांसेस हैं उनको ढंग से कवर किया जाए। और मेरी फो-, मेरा फोकस है कि आप जो चीज़ें याद नहीं कर पाते, अब से Advent_of_European जो पहला चैप्टर अभी हम डिस्कस करेंगे कि यूरोप जब भारत आए, तो पिछले साल का एक क्वेश्चन देखिए 2021 में पूछा गया कि सेवनटीन्थ सेंचुरी के फर्स्ट क्वार्टर में ही आए और कौन कौन सी इंग्लिश फैक्ट्रीज कहाँ कहाँ पे लोकेटेड थी, ब्रोच, चिकाकोले, त्रिंचिपोली। ये चैप्टर सबने पढ़ा था, लेकिन आपने ये क्वेश्चन अगर मिस कर दिया तो एक बहुत ही जो आपके प्राइमरी सोर्स का क्वेश्चन था मिस हो गया। इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है वन ओनली, क्योंकि केवल ब्रोच में ही जो फैक्ट्री थी वो थी इनकी, क्योंकि 1612 का जो पीरियड था, 1612 का जो पीरियड था उसके आसपास इन्होंने आगरा में, सॉरी सूरत में अपनी पहली फैक्ट्री स्थापित की थी। उसी के पास आसपास बड़ौदा, ब्रोच में इन्होंने अपना फैक्ट्री स्टैब्लिश किया था। बाकी दोनों जगह फैक्ट्रीज नहीं थी ब्रिटिशर्स की। ये क्वेश्चन मुश्किल है याद करना, क्योंकि इतनी डिटेल में कोई याद नहीं करता। तो हमारी क्वेश्चन है याद करने के बजाय इसको अगर हम कॉमन सेंस लगाएं कि त्रिचिपोली ये जो इलाका था ये ब्रिटिश के अंदर ही नहीं था उस पॉइंट ऑफ टाइम में, कि स्पेसिफिकली बात हो रही है फर्स्ट क्वार्टर ऑफ सेवनटीन सेंचुरी। तो हम कोशिश करेंगे सेंचुरी वाइज देखने का एक नए तरीके से, डायमेंशन से वो कैसे होगा, तो अभी आप लेक्चर में देखेंगे। I hope ये लेक्चर आपको हेल्प करेगा चीज़ों को जल्दी ग्रास्प करने के लिए। थोड़ा मैं टाइम ले रहा हूँ क्योंकि अब लेक्चर शुरू होने वाला है, तो पहले थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दिया। Now will start. तो जो पहला टॉपिक है, जैसे आपने ऑलरेडी पढ़ा, India अराइविंग और, uh, arrival of British Europeans in India, इसमें जो बड़ी मेजर पावर्स थी वो हम डिस्कस करेंगे। मेजर पावर्स कौन कौन सी थी? British, Portuguese, Dutch, Danes and French. ये पांच प्रमुख ताकतें थी जो India आई।
इन सब की इंपॉर्टेंट फैक्ट्रीज कहाँ कहाँ थी, इनके बीच में कोई इंपॉर्टेंट वॉर हुई तो क्या हुई, और क्या वजह थी जिसकी वजह से ये जो India में स्थापित हुआ ब्रिटिश एम्पायर और बाकी एम्पायर स्थापित नहीं हो पाया, इन सभी को कवर करेंगे। तो एक क्वेश्चन हमने देखा, एक और क्वेश्चन ऐसा देखते हैं, which of the following statement does not apply to the system of subsidiary alliance introduced by Lord Wellesley? 2018 का क्वेश्चन है। इनमें से याद रखिए यहाँ पे पूछा गया है डज नॉट अप्लाई। अगर आप डज अप्लाई देख के आप सीधा सीधा क्वेश्चन कर देंगे तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा, इसलिए कीवर्ड पे फोकस करना बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। तो इसमें क्या वजह थी, इसका सीधा आंसर सिंपल था, to secure a fixed income to the company. Company को ज़रूरत नहीं थी कि पैसे हर महीने उनके कॉफर्स में आते रहे, क्योंकि ऑलरेडी वो ट्रेड बहुत अच्छा कर रहे थे उस पीरियड ऑफ टाइम तक। उनको इंश्योर करना था कि भाई नेपोलियन जैसा कोई आक्रमण ना हो जाए, रशिया वाया कुछ ना हो जाए, और खुद की एक आर्मी रहे जिसका खर्च उन्हें ना देना पड़े, क्योंकि जो राजा होते थे वही उसका खर्च देते थे। तो इस तरह के क्वेश्चन समझने आसान है अगर आपको थोड़ी सी स्टोरी भी पता हो। तो यहाँ मेरी कोशिश ये है कि बुक तो आपके पास पड़ी है, वहाँ से आप पढ़ ही सकते हैं, यहाँ कोशिश है उन चीज़ों को बेहतर तरीके से समझने की। अब चलिए शुरू करते हैं India during the advent of Europeans. Europeans India में आए हमें पता है, और भारत की खोज किसने करी तो कहा जाता है कि कोलंबस ने करी। क्या बताइए ना, कोलंबस ने करी या नहीं करी? बिल्कुल नहीं करी। कोलंबस तो निकले थे भारत की खोज में, वो पहुंच गए थे अमेरिका। और कहा जाता है भारत की खोज का श्रेय किसको दिया जाता है? वास्को ड गामा, जो एक पोर्टुगीज थे। अब सवाल ये, खोज मतलब क्या होता है? खोज तो उसकी होती है ना जो पहले पता नहीं होता। देखिए, नया सी रूट ढूंढा था इन्होंने India का, वास्को ड गामा जो पोर्टुगीज थे। इससे पहले सी रूट वो मिला नहीं था इनको India आने का। होता यह था कि जो पहले जब यूरोपियंस India आए थे तो कब आए थे? अलेक्जेंडर के टाइम में ही आ गए थे, जब ग्रीक शासन हुआ करता था। तो वो India आए कैसे थे, उनका रूट क्या था? अब देखिए, ये जो मैप आप देख रहे हैं ये बात करता है अलेक्जेंडर के रूट की, कि अलेक्जेंडर, अब ये देखिए, ये जो आप मैप देख रहे हैं यहाँ बात हो रही है अलेक्जेंडर के एम्पायर की। तो जब ग्रीक थे बहुत पहले ही आ गए थे, जब नंदवंश था उसी टाइम में ग्रीक वगैरह India एंटर कर गए थे। तो ग्रीक्स India आए, ठीक है, ग्रीक्स India पहुंच गए और वहाँ से यूरोप के साथ संबंध स्टार्ट हो गया India का ट्रेड वगैरह, क्योंकि मेसोपोटामिया और यूरोपियन कंट्रीज़ के साथ, यूरोपियन इलाकों के साथ तो हड़प्पन टाइम में भी हम देखते हैं ट्रेड होता था। तो India तो उनको पता ही था ना, India आना तो यूरोपियंस को क्योंकि व्यापार करना था, इंडियन स्पाइसेस वहाँ पहुँचती थी वाया लैंड रूट। तो India के साथ जो सिल्क रूट होता है वो पहले स्थापित था और ये रूट हुआ करता था। लेकिन बाद में क्या हुआ, जो 1453 का पीरियड है, 1453 में कॉन्स्टेंटिनोपल में टर्किश शासन आ गया। कॉन्स्टेंटिनोपल मतलब आज जिसे हम इस्तानबुल कहते हैं। तो ये जो रूट है ना रेड सी का, आज के मैप में अगर हम देखें, मैं आपको दिखाता हूँ आज के मैप में क्या सिनेरियो है। अगर हम आज से देखें तो सिनेरियो क्या होता है। देखिए यूरोपियंस को क्या करना था, व्यापार India के साथ। अब इस मैप में हमने देखा कि भाई अलेक्जेंडर का शासन यहाँ तक था, वो हार के वापस गए। धीरे धीरे यहाँ पर इस्लाम की शुरुआत हुई, इस्लाम फैल गया और टर्की की एम्पायर बहुत स्ट्रांग हो गई। उन्होंने लैंड एरिया पे पूरा कब्जा कर लिया। अब ये इलाका जो था पूरा टर्किश एम्पायर के अंदर आ गया था, ओटोमन एम्पायर के अंदर, जिसके अंदर इन्होंने फिर इस्तानबुल भी बनाया। और ये जो कॉन्स्टेंटिनोपल था, रोमन एम्पायर का बड़ा एक सिंबल माना जाता था, ग्रीक एम्पायर जो हुआ करती थी उसका, तो वहाँ पे स्थापित हो गए टर्क्स। टर्किश एम्पायर बहुत स्ट्रांग हो गई। और जो ये रूट था, अभी क्या है ना, व्यापार होना होता है तो यहाँ से शिप जाती हैं, ऐसे ये स्वेज कनाल होते हुए निकल जाती है। लेकिन पहले स्वेज कनाल तो था नहीं, स्वेज कनाल तो बाद में बनाया गया। तो ये जो रेड सी का इलाका है, यहाँ जो रेड सी है, इस पर पूरा कंट्रोल हो गया था किन का, अरब्स का। अरब्स का और टर्किश जो नेवीज होती थी उनका कंट्रोल होता था। लैंड रूट टर्किश के पास है, रेड सी वाला इलाका जो है वो अरब्स के पास है, इस्लामिक रूलर्स का कंट्रोल हो गया। तो जो व्यापार सीधा सीधा यूरोप का इस इस रूट के थ्रू India के साथ होता था वो ख़त्म हो गया। सी रूट भी गया और लैंड रूट तो भाई बड़ा ही मुश्किल है। यहाँ पर आपके टर्की का यहाँ पे बहुत बड़ा साम्राज्य टर्किश ऑटोमन एम्पायर हुआ करती थी इस टाइम में इस रीजन में। तो जो यूरोपियन आना चाहते थे India सीधा रूट से, वो आ नहीं सकते थे, उनका रूट हो गया डिसरप्ट। तो उन्हें चाहिए थे अलग रूट्स जिसके थ्रू वो India आ सकें। अलग रूट कहाँ से मिलेंगे भाई, किधर से फिर India आएंगे? तो उनको जो सी रूट चाहिए था वो निकाला था पहले ढूंढ के हमारे किसने, वास्को डगामा साहब ने, कि Cape of Good Hope cross करके आप यहाँ से India आ सकते हैं। मतलब ये रूट पकड़ो आप पीछे से, ठीक है, यूके मान लीजिए ब्रिटिश जो आए तो पहले ये रूट पकड़ के आते थे, बाद में यहाँ इन्होंने स्वेज कनाल खोद दी थी तो ये रास्ता यहाँ से बन गया था। पहले ये रूट हुआ करता था, यहाँ है केप ऑफ गुड होप। तो जो हमारे ये कोलंबस साहब चले थे वो कंफ्यूज होके इधर यूएस की तरफ आ गए थे, तो उनको लगा वो पहुंच गए हैं India, लेकिन वास्को डगामा आपके India इस साइड एंटर कर गए थे घूम के। तो ये बेसिक कहानी थी, इसलिए हो रहा था। अब ये सब हुआ था कब, 1453 में कॉन्स्टेंटिनोपल जो था इलाका यहाँ पे, वो किसके हाथ में आ गया था, जिसे हम इस्तानबुल कहते हैं, वो हाथ में आ गया था टर्किश के। अब टर्क्स ने कब्जा कर लिया था, तो उसके बाद यूरोप का कनेक्शन ग्रीस वगैरह का पूरा टूट गया इधर से। उसके बाद तलाश शुरू हुई कि भाई किस तरह से हम और ज़्यादा व्यापार India के साथ करें, और तब जाके शुरू हुआ खेल India में एंट्री करने का, India में घुसने का, जहां पे पोर्टुगीज सबसे पहले आए थे। पोर्टुगीज का एक था ट्रीटी ऑफ टोर्डेसिलास। इसमें उन्होंने सोचा था कि भाई दुनिया को हम दो हिस्सों में बांट देंगे और आधा हमारा आधा स्पेन स्पेन का। तो ये शुरुआत हुई थी और जो पोर्टुगीज शासक थे वो चाहते थे कि उनका अंपायर बहुत फैले। और हुआ ये था कि जो उस टाइम में स्पेन था वो बड़ी पावर थी, पोर्टुगल के साथ बड़ा झगड़ा होता रहता था पोर्टुगल का अराउंड फोर्टीन हंड्रेड के आसपास। तो उन्होंने दुनिया का मैप लिया और ऐसे करके इसको सॉरी ऐसे करके उसे काट डाला बीचों बीच कि भाई ये जितना इलाका है ना इधर वाला ये पोर्टुगल का हो जाएगा, मतलब India हो गया पोर्टुगल का, इधर अफ्रीका पोर्टुगल का, ये रीजन जो है वो स्पेन का हो जाएगा, इस पर वो कब्जा करेगा। ये कहानी बनी थी इनके बीच में।
तो ये सिनेरियो था और इसके हिसाब से चाहते थे कि भाई जितना रीजन है हम कैप्चर करें स्पेन से, तो अब झगड़ा हमारा होगा नहीं। तो इन्होंने अपनी नेवल फोर्सेस को स्ट्रॉन्ग बनाया और इन्होंने शुरू की सर्च India की तरफ। तो इसलिए India आए थे क्योंकि जो स्पाइसेस और जो भी India से बहुत सारा एक्सपोर्ट जाता था यूरोप में, वो बहुत महंगा होता था। क्योंकि इनको अब देखिए India का पहले इनको सीधा रूट मालूम था, सीधा व्यापार करते थे, चीज़ें सस्ती पड़ती थी, इन्हें India के सामान की आदत थी। बाद में अरब अंपायर बन गई, टर्किश अंपायर बन गई, तो वो उनके ट्रेडर्स जो हैं बहुत मतलब तीन रूट से होके आएंगे तो आपको बहुत महंगा पड़ेगा, तो इनको बहुत नुकसान होता था। तो चाहते थे सीधा व्यापार हो जाए India के साथ, तो इसलिए रूट की तलाश हुई। तो अब मैं वापस आता हूँ हमारे टॉपिक के ऊपर जो था Advent_of_Europeans। तो आपको पहला सवाल खुद से पूछना है कि यूरोपियंस क्यों India आए थे, कि उनको रूट जो थे ट्रेड के वो बंद हो गए थे, इसलिए उन्होंने कोशिश करनी स्टार्ट करी, क्योंकि जो लैंड रूट था वो गया, सी रूट गया, किसके किसके हाथ गया बात की मैंने, कौन थे तो हमें पता है पोर्टुगीज आए, इंग्लिश आए, डच आए, डेन्स आए, फ्रेंच आए। पोर्टुगीज पहले India आए थे और लास्ट India से गए थे। ऑपरेशन विजय हुआ था जब 1962 में, 1961 में, तब वो India से गए थे। गोवा से उनको हटाया गया था, वो हम डिस्कस करेंगे। और कब आए ये आपको पता ही है, 1498 में पोर्टुगीज आए, 1664 में फ्रेंच आए। ये मेजर कंट्रीज़ का ये आपका कहानी हो गई। इसी टाइम क्यों आए, क्योंकि तब आपको पता ही है कि अराउंड that period आपका कॉन्स्टेंटिनोपल भी कब्जा हो गया था टर्किश का, तो कोई रूट बचा नहीं था व्यापार का यूरोपियंस के पास, तो फोकस ज़रूरी था। और इंडियन गुड्स की बहुत डिमांड थी, चाहे वो कॉटन हो, सिल्क हो, मसाले हो, और India के जो ज्वेलरीज हैं वो काफ़ी फेमस थी, बहुत सारे वेल्थ थे India में उस टाइम में, तो इसलिए ढूंढा गया। तो ये why, who, when and how का आंसर आपको पहले पता होना चाहिए। कोई भी टॉपिक पढ़िए, वाई क्यों हुआ ये, उसके बाद कौन थे मेन प्लेयर्स, कब हुआ और कैसे हुआ, ये सारी चीज़ें, ये चार पॉइंट है, ये आप समझ जाएंगे इस टॉपिक के ख़त्म होते होते तक, ठीक है। तो ये आपने समझा कि भाई कैसे यूरोपियंस की एंट्री हुई, क्या पहले रूट हुआ करता था, और जब उनका एडवेंट हुआ तो किस तरह से हुआ, कौन सी फैक्ट्रीज थी, वो सब हम मैप के थ्रू पढ़ेंगे। मैं आपको एक आगे बढ़ने से पहले बताता हूँ हमारी कोशिश क्या होगी। जैसे ये मैप्स है ना, तो यहाँ आपको मेंशन है कहाँ कहाँ पर कौन कौन से मेन सेटलमेंट्स थे। मैप के थ्रू हम देखेंगे तो आपको याद रहेगा चीज़ें आसानी के साथ, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। अब देखिए पहले कौन आए, पोर्टुगीज। पोर्टुगीज आए। पोर्टुगीज के साथ इंपॉर्टेंट पॉइंट ये था कि भाई इनका हुआ था ट्रीटी ऑफ टॉर्डेसिलास, किसके साथ, स्पेन के साथ, कि दुनिया में जो इलाका क्रिश्चियन नहीं है उसको दो हिस्सों में बांटते हैं, एक हिस्सा हम राज करेंगे, एक पे आप राज करेंगे, ताकि आप आराम से करिए। इमेजिनरी लाइन थी, बोला दुनिया में ऐसे बीचों वर्ल्ड मैप को लिया, बीच में से काट दिया, आधा आपका आधा हमारा, तो ये बात थी। और पोर्टुगीज के साथ खास बात ये थी कि बहुत ज़्यादा ये मिशनरी इस पर फोकस करते थे कि क्रिश्चियनिटी को फैलाना है, और इन्होंने इस, इस, एक जो कोशिश ही करी थी शुरू में कि भाई हम बहुत ज़्यादा कोशिश करेंगे क्रिश्चियनिटी को फैलाने का और एज अ लिबरेटर आएंगे। और वो जब India में आए भी तो इनको पहले विवाद किससे था भाई, इनको रूट क्यों चाहिए था, अरब कब्जा करके बैठे थे, टर्क्स जो थे वो रूट कब्जा करके बैठे थे, तो जो मुस्लिम शासक थे उनके साथ इनको ऐसी दिक्कत थी, मुसलमानों से उनकी ऐसी दिक्कत थी।
और इसलिए जब India आए भी है तो इनको, इन्होंने बहुत सारे टर्किश और अरब जो नेवी थी उनसे लड़ाइयाँ लड़ी और कई मुस्लिमों के खिलाफ इनका रवैया बहुत ही सख्त हुआ करता था। बाद में हालांकि इनका रवैया हिंदुओं के प्रति भी सख्त हो गया। और India में खास बात यह थी कि कोई भी अंपायर आप मेडिवल India में पढ़ेंगे तो एक पॉइंट के बाद कोई भी शासक अगर let's say आप किसी भी धर्म से हैं, अगर आप जो आपकी जिस देश पे आप कब्जा करके बैठे हैं वहाँ की जनता के धर्म के खिलाफ ज़्यादा जाते हैं तो विद्रोह हो जाता है। इसलिए मुगल्स ने भी कॉन्सिलिएटरी पॉलिसी अपना India में इख्तियार करी थी शुरू, और औरंगजेब से पहले काफ़ी ज़्यादा वो कॉन्सिलिएटरी थे। अब सल्तनत के टाइम में भी देखेंगे कि एक पॉइंट के बाद उन्होंने कुछ हद तक जो रूलर्स थे जो बहुत ज़्यादा क्रूर थे उनके खिलाफ हिंसा हुई तो वो ज़्यादा अपना साम्राज्य स्थापित नहीं कर सके कुछ को छोड़ के। तो पोर्टुगीज़ के मुकाबले ब्रिटिशर्स जो थे वो उतना ज़्यादा क्रिश्चियन मिशनरीज को फोकस पे नहीं रखते थे। ट्रेड उनका पहला फोकस था और बाद में जो हुआ हुआ, लेकिन पोर्टुगीज शुरू से ही वो कोशिश करते थे। तो पहले ही लोगों के वो कान खड़े हो गए थे जो वहाँ के रूलर्स थे कि भाई ये अपना धर्म फैला रहे हैं, और इनकी लड़ाइयाँ स्पेसिफिकली अरबियन से तो होती होती थी सीज में। तो ये वजह थी जिस वजह से ये आए भी थे India में कि भाई और ट्रेड भी इनको करना था। सबसे पहले India में आए, आपको पता ही है 1498 में वास्को डगामा साहब उतरे कहाँ पर? कालीकट में। कालीकट के रूलर है। अब कालीकट को याद करने का तरीका है, हमें बहुत पहले स्कूल में किसी ने सिखाया था कि हो सकता है कि वहाँ पर वो उतरे होंगे और किसी किसान से मिले होंगे, उसने घास काट के रखी होगी, उसने पूछा होगा बताओ ये जगह कौन सी है, उसको भाषा आती नहीं होगी, उसने बोला होगा कल ही काट के रखा मैंने, तो वहाँ से शायद उसका नाम कालीकट पड़ गया। लेकिन वैसी बात नहीं थी, ये हमें याद करने के लिए बताई गई थी कहानी। तो आप इसे याद कर सकते हैं कि पहले वो कालीकट उतरे और जहाँ उनका स्वागत किया था ज़ेमोरिन ने। ज़ेमोरिन जो वहाँ के रूलर थे, अब ज़ेमोरिन का नाम याद रखिए, कालीकट के रूलर थे और बाद में इनके विवाद भी वास्को दा गामा से हो गए थे। पहले उन्होंने स्वागत किया था इसका, और जो इनको लेके आया था India, मतलब रूट तो भाई यूरोप से आए तो सारा रूट थोड़ा ना पता होगा, तो जो इनको यहाँ लेके आए थे, जो जो इनके जो माजिद खान नाम था उनका, सॉरी माजिद खान नहीं, अहमद माजिद, अहमद माजिद नाम था, या इब्न माजिद भी इनको कहते हैं, जो इनको लेके आए थे। कुछ कहते हैं ओमानियन सेलर थे, पर कुछ कहते हैं कि इंडियन भी थे। तो ये ज़ेमोरिन जो वहाँ के राजा थे उनका स्वागत किया इनको कि भाई चलिए आइए। और उस टाइम में जो खासतौर पे सदर्न India में जो इलाका था वहाँ पर बहुत सारा ट्रेड होता था। तो चौदह सौ अंठानवे में पहली बार आई है, फिर वापस गए कि भाई मुझे पता लग गया, तो चलो भाई अब इनके राजा ने कहा चलो जाइए और ट्रेड करते हैं, और India के साथ ट्रेड हम पूरा मोनोपोलाइज कर लेंगे। इससे पहले क्या ट्रेड India के साथ होता नहीं था क्या? तो याद रखिए इससे पहले भी ट्रेड होता था, लेकिन यूरोपियंस में एक मेजर पावर जो सी रूट के थ्रू आई थी वो पहले पोर्टुगीज थे, और इन्होंने कोशिश की पूरा ट्रेड रूट मोनोपोलाइज करने का। पहले क्या था, जो मैं आपको वर्ल्ड मैप में दिखा ही चुका हूँ कि जो रूट थे, ये जो रूट हमने डिस्कस किया था, इनमें आप अगर गौर करिए तो जो स्वेज कनाल तो था नहीं, तो आप आते कहाँ से? दो रूट थे आपके पास आने के, या तो आप इधर से आएंगे, यहाँ से यूरोप से हैं तो आप यहाँ समुद्र के रास्ते से आके इधर यहाँ तक आएंगे, फिर ये रीजन से यहाँ रेड सी होते हुए यहाँ India आएंगे। दूसरा रूट इन्होंने इधर से निकाला, तो यहाँ से आने में आपको यहाँ पे अरेबियन ट्रेडर्स से को टैक्स देना पड़ेगा, उनसे लड़ाइयाँ लड़नी होंगी। यहाँ पर आपको टर्किश एम्पायर के साथ झमेला झेलना पड़ेगा इस रीजन में। ये रीजन जो था वो थोड़ा कन्वर्टली क्लियर था, लेकिन फिर भी आप इधर से ऐसे आएंगे रूट समय बचाते हुए, तो यहाँ फिर आपको अरब नेवीज मिलेंगे। तो ये फिराक में थे कि जो अरबियंस का या टर्किश का जो मोनोपोली था उस सी रूट के हिसाब से, उसको तोड़ के अपनी नेवी का यहाँ पे स्थायी वो बिल्कुल जो प्राइमेसी है वो स्थापित करना और ट्रेड को स्थापित कर लेना। अब इसमें कुछ इंपॉर्टेंट फिगर्स थे, जैसे सबसे पहले हम बात करते हैं, जब हम पोर्टुगीज़ की बात करते हैं तो इसमें नाम आता है पेद्रो एल्वरेस कबाल का, जिन्होंने एक बहुत ही सख्त पॉलिसी अरब्स के खिलाफ आइडेंटिफाई की कि उनको लगा कि जब तक आप अरब्स को हराओगे नहीं तब तक अपने आप को स्थापित नहीं कर पाओगे। उनको पहली फैक्ट्री जो लगाई वो लगाई थी कैलिकट में। अब याद रखिए पहली फैक्ट्री कैलिकट में 1500 में लगी थी और हमारे वास्को दा गामा साहब India आए कब थे? 1498 में, दो साल बाद ही पहली फैक्ट्री लग गई थी और यहाँ से यूरोपियन रूल पहली बार शुरू हुआ था, पहली फैक्ट्री स्थापित हुई। और इसके बाद इनके जब अंपायर गए राजा के पास कि भाई चलिए फैक्ट्री भी स्थापित हो गई है, ट्रेड में काफ़ी प्रॉफिट्स भी आ रहे हैं, तो उन्होंने अपने एक गवर्नर को भेजा कि जाइए India में स्थापित करिए अपने शासन को और स्ट्रांगली। तो पहले थे फ्रांसिस दे अल्मेडा, ये पहले पोर्टुगीज शासक थे, पोर्टुगीज गवर्नर थे जो India में, अभी तक शासक नहीं बने थे, याद रखिए अभी तक व्यापारी ही थे। 1505 1509 के आसपास की बात कर रहा हूँ मैं। इसी टाइम में आपको एक और चीज़ याद रखनी पड़ेगी, दुनिया भारत में हो क्या रहा था कि 1453 में हमने देखा कॉन्स्टेंटिनोपल गया था और 1600 के आसपास ब्रिटिशर्स आए थे। इनके पास 100 साल का क्लियर कट रूट था, 100 साल तक इनका कोई कॉम्पिटिशन यहाँ बड़ा नहीं था, क्योंकि याद रखिए 1600 के आसपास, 1500-1600 के आसपास India में रूल कौन करता था पहले मुझे बताइए, जो मुगल शासक थे कौन था India में उस टाइम में 1500 के आसपास। इसी टाइम में जब ये थे तब बाबर ने ब्रिटिश अंपायर, सॉरी बाबर ने यहाँ पर जो मुगल सल्तनत थी वो शुरू की थी। 1530 तक बाबर रहे थे India में। अब विवाद की जो जड़ है, जो वजह थी इनकी डिक्लाइन की, वो हम यहाँ कवर करते हैं कि भाई क्यों आखिर पोर्टुगीज अपने आप को स्थापित India में नहीं कर पाए। तो देखिए सबसे पहले जब हम इनके गवर्नर्स की बात कर रहे थे जो फ्रांसिस डे अल्मेडा थे, अब अगर आपको उनको याद करना है तो आप कंपेयर करेंगे, चलिए भाई 1505 में आ गई है और ये लगभग 4 साल रहे और इन्होंने मेजर लड़ाइयाँ लड़ी थी अरेबियंस के खिलाफ स्पेसिफिकली। इनमें इनका एक युद्ध में इनके बेटे की मौत हो गई तो बदला लेके इन्होंने वहाँ पे तीनों राजा जो थे आसपास के तीनों को हराया था। फिर ये जो बकक अलबकक है इन्होंने भी बहुत सी लड़ाइयाँ लड़ी, लेकिन इनका रवैया सबसे बड़ा हुआ कि रिलीजियसली काफ़ी ज़्यादा ये एक्सट्रीम थे और कोशिश करते थे अपनी मिशनरी को फैलाने का। इन्होंने अकबर तक के दरबार में भेजा था अपने दो पादरियों को, प्रीस्ट को, ताकि अकबर को शायद ये कन्वर्ट करा सकें। इन्हें लगा था कि जहांगीर को भी कन्वर्ट करा लेंगे इन क्रिश्चियनिटी और एक पूरा अंपायर जो जो मुस्लिम है वो क्रिश्चियन बन जाएगा, लेकिन वो हुआ नहीं। और इसी पॉइंट ऑफ टाइम में जब इन्होंने पहले अरब्स को हराया था या टर्किश को हराया था, उसके बाद उसी रीजन में बहुत सी नेवियाँ आने लग गई। इजिप्शियन नेवी बन गई, पर्शियन नेवी बन गई, और India में, सॉरी नेवी कह रहा हूँ मैं, डायनेस्टीज बन गई, इजिप्शियन डायनेस्टी बन गई, पर्शियन डायनेस्टी बन गई। उस टाइम में मुगलों की उदय हो गई भारत में। तो बाबर के बाद आप देख रहे हैं हुमायूं, फिर अकबर और ये शाहजहाँ, जहांगीर जैसे पूरी एक लाइनअप बन गई। तो उनके सामने ये लड़ने को कैपेसिटी नहीं थी। और जो कोस्टल इलाका जो इनके कब्जे में था वहाँ मराठा आ गए थे। तो ये सभी कारण से इनकी स्ट्रॉन्ग स्ट्रेंथ बढ़ नहीं सकी। और जो इन्होंने बाद में एग्रीमेंट भी कर लिया था ब्रिटिशर्स के साथ, शादी भी कर ली थी पोर्टुगीज़ और ब्रिटिश एम्पायर में, जो यूरोप की बात कर रहा हूँ वहाँ पर। तो इस समय में ये समस्या थी और इनके पास करप्शन बहुत था इनका, और सी पायरेसी पे कंट्रोल नहीं कर पाए ये। इनकी जो खुद की ट्रेड प्रैक्टिसेस थी वो बहुत बुरी थी। और इनका भी जो फोकस था पोर्टुगीज़ का वो फिर जैसे हमने बोला एक ट्रीटी थी हमने शुरुआत में पढ़ी थी, ट्रीटी थी टॉर्डेसिलास की ट्रीटी, जिसके तहत उन्होंने India को दो हिस्सों में बांटा था। इनका फोकस थोड़ा ब्राज़ील की तरफ चल गया, क्योंकि ब्राज़ील में भी बहुत सारा खाना ऑप्शन थे इनके पास, तो ये फोकस ब्राज़ील पे करने लग गए rather than focusing on India. और इन्होंने सोचा चलो भाई हम उधर फोकस करते हैं, इधर इन अंग्रेज़ों के साथ अच्छे संबंध स्थापित कर लिए। और वैसे भी जिस पीरियड में आए थे तब India में बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रूलर्स थे, चाहे आप गुजरात की बात करें चाहे मुगल एम्पायर्स की बात करें, और जो एंडिंग फेज था वहाँ उस रीजन में मराठा स्ट्रॉन्ग हो गए थे, तो इस वजह से ये कभी उभर नहीं सके। लेकिन इनका एक बड़ा रोल रहा India के सेटअप में। इनका सेटअप में रोल ये रहा कि ये इंपॉर्टेंट नेवल पावर थे और ये पहली ऐसी नेवल पावर थी जिन्होंने बताया था कि नेवी स्ट्रांग कैसे की जाए, कैसे शिप्स पे जो आप ट्रेड करते हैं कैनन्स भी साथ में रखिए, मतलब तोपें भी साथ में लेके चलते थे। इन्होंने उसका इस्तेमाल किया। कई सारे जो क्रॉप्स हैं जो India में आई वो इनके थ्रू आई थी। इन्होंने क्रिश्चियनिटी को भी फैलाया मालाबार या कोंकण जो कोस्ट है वहाँ पर, और जो मल्टी डेक शिप होते हैं, कई डेक हुआ करते थे शिप में, और एक इंपॉर्टेंट नेवल पावर की तरह, और कई सारे जो हम देखते हैं चेंजेस हुए थे आर्किटेक्चर में, उसमें भी रोल था पोर्टुगीज़ का। इनकी जो स्किल थी ऑर्गेनाइजेशन की कि भाई एक आर्सेनल होगा, उसमें एक डॉकयार्ड होगा, और डॉकयार्ड पे आर्सेनल कैसे रखे जाएंगे, मतलब आप एक समुद्री पत्तन बनाएंगे, वहाँ पे आपकी शिपों पे सैनिक कैसे होंगे, कमांड सिस्टम क्या होता है। एक नेवी में बेहतरीन कैनन का डिज़ाइन इनका था जो शिप्स पे कैरी कर पाए। ये इन्होंने वॉरफेयर को बहुत ज़्यादा मॉडर्नाइज किया, यूरोपियन वॉरफेयर को इंट्रोड्यूस किया था, ठीक है। आर्ट ऑफ वॉरफेयर यूरोप में भी इंट्रोड्यूस किया, यूरोपियन वॉरफेयर को India में भी इंट्रोड्यूस किया। प्रिंटिंग प्रेस लेके आया India में, जिससे बाइबल वगैरह काफ़ी फेमस हुई India में। और सबसे खास बात, ये आलू India में लेके ऐसा कहा जाता है, आलू, टोबैको, मिर्च जिन्हें हम आज इतना खाते हैं वो सब असल में यही लाए थे, जिन्हें कहा जाता है ग्राउंड नट्स या सपोटा, इन सभी क्रॉप्स को India में लाए, तो इनका एक मेजर इन्फ्लुएंस है। तो आप अगर पोर्टुगीज़ एम्पायर को याद करना चाहते हो तो आप जब आलू के पराठे खा रहे हो तो अच्छा तो पोर्टुगीज़ लोग ये लाए थे, ये मिर्च खाने अच्छा ये भी पोर्टुगीज़ लाए थे। चार इंपॉर्टेंट रूलर कौन कौन से इनके? Francis de Almeida, Albuquerque, da Cunha, और पेड्रो अल्वारेस कबाल, ये आपको इंपॉर्टेंट लोग याद आ जाएंगे। कौन कौन सी इनकी टेरिटरी थी वो याद आ गई कि भाई इन्होंने दमन दीव पे कब्जा किया, मैंगलोर पे कब्जा किया, कन्नौर पे कब्जा किया, कोचीन, कालीकट, अपना गोवा इनका कैपिटल था। इस तरह भी आप इसको रिलेट कर सकते हैं। और वेस्ट कोस्ट पे इनकी जो टेरिटरी थी वो तो पता है आपको, मुंबई से लेकर दमन दीव तक फैली हुई थी, गुजरात तक थी। इनके सी फोर्ट्रेस जो इंपॉर्टेंट थे ट्रेडिंग पोस्ट वो थे मैंगलोर, कैननोर, कोचीन, कालीकट। और ईस्ट कोस्ट पे थे सेंथोम जो चेन्नई में था, नागापट्टनम आंध्र प्रदेश में। ये देखिए, मैं हमेशा याद रखिए ईस्ट वेस्ट कोस्ट क्लियर करने के लिए एक ऐसे नीचे का टॉप, टॉप बनाना तो India का आसान ही है ना। आप यहाँ, अ, सेंथोम देख लीजिए, इस साइड आपके सेंथोम है, फिर नागापट्टनम है। अब इन्होंने मसूलीपट्टनम को भी स्ट्रॉन्ग किया था उसी पीरियड में। तो ये इलाके काफ़ी ज़्यादा इन्होंने व्यापार में बढ़ावा दिया था एरियाज़ को। और एक जो समस्या इनकी थी कि भाई जो इनका रूट इन्होंने खोजा था केप ऑफ गुड होप से होते हुए, वो रूट काफ़ी देर तक सीक्रेट नहीं रख पाया, बाकी लोगों को पता लग गया, सब आ गए, लेकिन इससे इनकी सिग्निफिकेंस कम नहीं हुई। जो और हम सी कोस्ट की बात कर रहे थे, तो जैसे India घुसे थे, जैसे आप कंपेयर करिए अच्छा India आए, तो ये जब कालीकट घुसे तो उसके आसपास पहले पोर्ट बनाएंगे, तो वहाँ इनके पहले पोर्ट बने, बाद में इन्होंने ईस्ट कोस्ट पे पोर्ट बनाए। और India को आज़ादी कब, India ने अपने इलाकों को उनको इनसे आज़ादी कब दिलाई? बहुत देर से, यानी 11 दिसंबर 1961 जब हुआ था ऑपरेशन विजय, जिसमें पोर्टुगीज़ के खिलाफ India ने अटैक कर दिया था, पोर्टुगीज़ आर्मी के खिलाफ इन गोवा। गोवा पे इनका कब्जा तब तक था, सैंतालीस में गोवा को आज़ादी नहीं मिली थी। ठीक है, ये बात हो गई पोर्टुगीज़ की। और इसके बाद आए थे दूसरे लोग, वो थे डच, यानी नीदरलैंड्स वाले, इनको डच कहते हैं। अब डच जो थे वो India में ज़्यादा दिन रहे नहीं थे और इसमें काफ़ी कम ही लोग थे। और इन्होंने मेन जो अपना मुद्दा जो इलाका था इनका, इनका था मसूलीपट्टनम का, पुलिकट का, और यहाँ पर इन्होंने फोकस किया। बाद में अपना व्यापार, व्यापार करने ही इंडोनेशिया चले गए, जहाँ हमने देखा पोर्टुगीज़ का फोकस किधर चला गया था, ब्राज़ील की तरफ, कि भाई उधर व्यापार करेंगे। डच जो लोग थे इनका फोकस चला गया कि हमें स्पाइस आइलैंड ज़्यादा प्यारा है, हमको भाई आप फोकस इंडोनेशिया के आसपास रखना है, मलेशिया के आसपास रखना है, इधर हमें ध्यान उतना नहीं देना। ये एंड गेम इनकी ये थी। तो जो पहले डचमैन थे, जो कॉर्नेलिस डी हॉटमैन थे, ये पहले पहुंचे थे सुमात्रा और बंथम 1596 के आसपास। अब देखिए लगभग 100 साल तक, कब वो 1498 में आ गए थे, कितनी देर से आए ये, ठीक। और इन्होंने अपने अंपायर को बोला कि भाई हमें अंपायर उतना नहीं बनाना, हमें व्यापार करना है क्योंकि पैसे बड़े बन रहे हैं। तो इन्होंने अपनी United East India Company of Netherland बनाई जो 1605 में बनी, और ये एक इनको चार्टर मिला कि भाई जाओ आप जंग लड़ सकते हो। और इन्होंने अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ बनाई? मसूलीपट्टनम में, मसूलीपट्टनम आंध्रा। अब मसूलीपट्टनम आंध्रा किस कोस्ट पर है? वो थे सारे के सारे वेस्टर्न कोस्ट पे, ये भाई साहब आए ईस्टर्न कोस्ट पे। ईस्टर्न कोस्ट आंध्रा 1605 में आई है। अब 1605 में किसका शासन था? आपके 1605 के आसपास जहांगीर वगैरह India में रूल कर रहे थे। 1605 में शायद जहांगीर शुरू हुए थे। तो उस पीरियड में अगेन बहुत स्ट्रांग मुगल अंपायर थे। और जब ये आए India में तो इन्होंने पहले अपना कहाँ कोर्ट पोर्ट खोला? ईस्टर्न कोस्ट पे, नाग, अ, मसूलीपट्टनम में। फिर इनका मेन सेंटर बना पुलिकट, नागापट्टनम को इन्होंने बाद में रिप्लेस कर दिया पुलिकट से।
ये हो गई इनकी कहानी। लेकिन सोलह सौ सड़सठ में इन्होंने कहा कि भाई हम India से जा रहे हैं, हमको फोकस करना है इंडोनेशिया पे, India रखो आप, ब्रिटिशर्स के साथ बात कर ली। और इन्होंने वहाँ पे जो ब्लैक पेपर होता है और जो मसाले हैं वहाँ से, उन पे फोकस करना स्टार्ट किया। और जो इंडियन कम्युनिटीज़ थी, सिल्क, इंडिगो, कॉटन, इस पर थोड़ा इनका ध्यान कम हुआ। और क्योंकि इनकी जो युद्ध था, इन्होंने एक बड़ा युद्ध लड़ा था, बैटल ऑफ बीदर, जहाँ पर इनकी बहुत बड़ी हार हुई थी। तो बैटल ऑफ बीदर में इनकी हार हुई, उसके बाद इन्होंने कहा कि नहीं भाई, हम अंग्रेज़ों से वैसे भी नहीं लड़ने वाले, हम अपना सेटल हो जाते हैं इंडोनेशिया में, आप ये एरिया रखो अपने पास। और इन्होंने पूरा फोकस जो मलय आर्किपेलागो का जो आइलैंड्स का ग्रुप है वहाँ पर फोकस अपना उधर शिफ्ट कर लिया। और वैसे भी जो बैटल ऑफ बीदर था वो बहुत देर में हुआ था, फिफ्टीन सेवन फिफ्टी नाइन में हुआ था। तब तक तो ऑलरेडी ब्रिटिश एम्पायर काफ़ी स्ट्रांग हो चुका था। सेवनटीन फिफ्टी सेवन में इन्होंने ऑलरेडी सिजाउद्दौला को हरा दिया था बंगाल में। तो ये कहानी है इनके आसपास की। तो याद रखिए टाइम फ्रेम बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्रोनोलॉजी आपको याद रखनी चाहिए, जो, जो क्लासिफिकेशन टाइम पीरियड है वो पता रहेगा तो ईजी हो जाएगा। चलिए भाई, उधर मुगल्स खड़े हो रहे हैं, इधर आपके पहले पोर्टुगीज़ आए जब बाबर था, जहांगीर के टाइम में आपके डच आ गए, और आपके फिर औरंगजेब के टाइम में आप देखेंगे ज़्यादा शुरुआत हुई थी ब्रिटिशर्स की। और पॉइंट देखिए, जब तक पोर्टुगीज़ थे, डच थे, मुगल एम्पायर स्ट्रांग होती चली गई। लेकिन जैसे ही आपके फिर ये इंग्लिश आए हैं तो मुगल एम्पायर कमज़ोर पड़ रही थी, ठीक उसी टाइम पर आ गए वो। और इनका देखिए, ये नागापट्टनम थे में थे, मसूलीपट्टनम में थे, आंध्रा के आसपास, यहाँ ये स्थापित अपने आप को कर सकते थे लेकिन नहीं कर पाए। उधर जो पोर्टुगीज़ थे उनके साथ विवाद यही रह गया कि भाई हमेशा वहाँ पर ऑलरेडी बहुत सी स्ट्रॉन्ग नेवल पावर्स बन गई। फॉर एग्जाम्पल जो ट्रेवनकोर के शासक थे या जो मैसूर में शासक हुए हैदर अली वगैरह, इन्होंने खुद अपनी छोटी मोटी आर्मी रेज करी थी नेवी, और उस रीजन में बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटर्स थे। इनके साथ उतने कॉम्पिटिटर नहीं थे, लेकिन ये भाई अपने आप को साइड लेके चले गए। इन्होंने क्या किया, इन्होंने चिनसुरा, कासिम बाजार, इन्होंने खास बात ये की कि इन्होंने जो अपनी फैक्ट्रीज बनाई वो और ज़्यादा स्प्रेड आउट करी थी। यानी देखिए आप, मसूलीपट्टनम, पुलिकट, सूरत, बिमलीपट्टनम, कारियकल, चिनसूरा, कासिम बाजार, बरंगल, पटना, बालासोर, नागापट्टनम, कोचिन, यहाँ पर फैक्ट्रीज बनाई। तो इन्होंने फैक्ट्रीज बहुत बनाई हैं। अब फैक्ट्रीज इनकी आपको याद कैसे रहेंगी, ठीक है। अब अगर हम देखें कि जो फैक्ट्री का स्ट्रक्चर था, आप देखिए, जो हम बात करें किसकी, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं डच यानी नीदरलैंड वालों की। तो डच वालों का आप देखिए कहाँ कहाँ पे फैक्ट्रीज थी। डच फैक्ट्रीज आप देखिए, डच फैक्ट्रीज हैं आपकी आ, कोचीन में, राइट, त्रिनकोली में, नागापट्टनम में, ठीक है, और ऊपर ये पटना तक में गए थे। तो यहाँ आपका सेरामपुर में इनका है, चंसोरा में है, यहाँ पटना में भी इनकी एक फैक्ट्री थी। जबकि जो आपके पोर्टुगीज थे इनकी देखिए ज़्यादा मेन जो है इस साइड है, दीव, गोवा, यहाँ आपका बसेन, दमन, तो कैलिकट, फिर कोचिन में हमारे डच के भी थे, और कोचिन में पहले इनकी फैक्ट्री थी जिन्होंने बाद में अपना सेंटर जो था कोचिन से हटा के कहाँ शिफ्ट किया था, गोवा में पोर्टुगीज़ ने। तो ये सत्रहवीं सेवनटीन सेंचुरी के एंड का मैप है। तो इसमें आप देखते हैं कि सेरामपुर में उनकी फैक्ट्री है, कोलकाता में ब्रिटिशर्स हैं। तो ये मैप आप बाद में रेफर कर सकते हैं, हम इसको दोबारा आएंगे अभी इस पर, पहले आगे बढ़ते हैं पोर्टुगीज़ के बारे में। हमने पोर्टुगीज़ कवर किया, हम डच को देख रहे थे। तो डच जो है इन्होंने अपनी फैक्ट्री सेट करी बालासोर, पटना, बारंगोर, कासिम बाजार, चिनसुरा, बिमलीपट्टनम, पुलिकट और मछलीपट्टनम में। तो ये जो फैक्ट्रीज हैं कहाँ कहाँ स्थापित हुई, ये इंपॉर्टेंट है कि फैक्ट्रीज आपसे पूछे जाते हैं। तो मैप एक बार देख लें, वहाँ से याद करें, ज़्यादा याद रहेगा ये। फिर इन सब के बीच में एक छोटा मोटा देश है जो और आया, डेन्स, डेनिश, डेनमार्क वाले साहब। ये आए 1616 और 1620 के आसपास और इन्होंने एक दो फैक्ट्री अपनी स्टैब्लिश करी। इन्होंने नई फैक्ट्री खोली थी ट्रंकबर यानी तंजोर के पास, जो कि फिर तमिलनाडु के पास ईस्टर्न कोस्ट में आ गई। लेकिन इनका जो मेन सेंटर था वो था सेरामपुर में। सेरामपुर कहाँ, हमने ऊपर मैप में देखा अभी कलकत्ता के पास सेरामपुर, ये रहा सेरामपुर, जहाँ पर आपका डेनिश फैक्ट्री बनी थी। तो मैं ये कह रहा हूँ थोड़ा सा मैंने नाम मिस्टेक भी किया होगा, तो इसलिए किया होगा कि ये सो-, ये सेवनटीन सेंचुरी के एंड की फैक्ट्रीज हैं। उससे पहले का, जैसे कोचिन में यहाँ क्या लिखा है, कोचिन में डच लिखा है, लेकिन कोचिन में पोर्ट-, पोर्टुगीज़ भी थे। अब ये उस पॉइंट ऑफ टाइम में आप देखिए यहाँ पे ना आपको फिर डेनिश दिखेगा तरंकोबार, यहाँ पे इन्होंने इधर बनाई थी अपनी फैक्ट्री इस साइड। तो ईस्टर्न कोस्ट पे फोकस किया था किसने, डेन्स ने, यानी डेन, अ, डेन्स जो डेनमार्क से आए थे। तो ये मेनली अपनी मिशनरी एक्टिविटी के लिए जाना जाते थे, उनको कॉमर्स करना थे, उनको धर्म परिवर्तन कराने थे। तो इन्होंने कलकत्ता के पास अपना मेन सेटलमेंट बनाया, फोकस किया धर्मांतरण पे, और ज़्यादा चले नहीं, निकल लिया बहुत जल्दी India से। ऑलरेडी याद रखिए 1616 1620 के आसपास ये आए थे, जब India में ऑलरेडी बहुत स्ट्रांग मुगल एम्पायर, मतलब उस टाइम में जहांगीर और, अ, आपके शाहजहां आ गए थे शायद, तो उस पीरियड में कहाँ ये टिकते बेचारे, तो ये चले गए। तो इनके बाद आए थे हमारे मेन प्लेयर जो इंग्लैंड है, इंग्लिश, जो 1600 ईस्वी में इन्होंने चार्टर डिक्लेयर किया क्वीन ऑफ एलिजाबेथ ने कि भाई चलिए जाते हैं India में, और पहली जो है India ईस्ट इंडिया कंपनी को स्थापित किया गया 1600 में, क्योंकि सी रूट तो पता लग गया था तब तक। तो और कैप्टन हॉकिंस साहब 1609 में India घुस गए और सबसे पहले गए जहांगीर की कोर्ट में कि भाई हमें चाहिए ट्रेडिंग लाइसेंस। लेकिन इनको जहांगीर ने कहा कि भाई नहीं देने वाले। उस टाइम में पोर्टुगीज लोगों के साथ थोड़े संबंध मुगल्स के अच्छे थे। 1609 की बात हो रही है, याद रखिए 1609 में कौन साहब थे हमारे पोर्टुगीज लोग, वो स्ट्रांग बना रहे थे अपने आप को। 1609 में ये आए India, और क्योंकि बहुत ज़्यादा उनका प्रेशर था तो नहीं हुआ। लेकिन फिर थॉमस बेस्ट, उनकी नेवी ने पोर्टुगीज़ को हरा दिया और हरा के पहली फैक्ट्री स्थापित करी सूरत में। अब याद रखिए सूरत कहाँ पर है, सूरत है गुजरात में, गुजरात वेस्टर्न कोस्ट, गुजरात में ऑलरेडी वहाँ पे आसपास 3-4 बड़ी बड़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्रीज सेंटर्स हैं पोर्टुगीज़ के, तो उनको हरा के यहाँ इन्होंने स्थापित किया और उनकी जो लोकल भाषा थी बड़ी अच्छी थी, तो जहांगीर थोड़ा इंप्रेस भी हुआ और इन्होंने कहा कि चलो भाई जाओ, आपके नाम पे एक फरमान जारी कर दिया कि आप अपनी अपने ट्रेड सेंटर बना सकते हैं आगरा में, अहमदाबाद में, भरूच में। तो इस तरह से जो पहली ट्रेडिंग फैक्ट्री थी सूरत में लगी इनकी 1613 में। किनकी? ब्रिटिशर्स की, थॉमस रो के नाम से ही हुआ। और 1615 में थो, थो, थॉमस रो जो थे पहले एम्बेसडर बन के आए उनके किंग के, और यहाँ पे इन्होंने आके स्टार्ट शुरू करने का क्या क्या स्टार्ट किया, ट्रेडिंग सेंटर्स बनाने। और उसी टाइम में जो मुंबई है आज, बॉम्बे जो थी वो दहेज में मिली थी चार्ल्स टू को फ्रॉम पोर्टुगीज। और यहीं से ऑलरेडी जो एक बड़ा शिफ्ट था वो हुआ था कि गोवा में बैठे थे वो और बॉम्बे में ऑलरेडी ब्रिटिश एम्पायर ने बॉम्बे को डेवलप करना स्टार्ट किया एज एन इंपॉर्टेंट पोर्ट, और इनकी स्ट्रेंथ स्ट्रेटेजिकली भी बढ़ने लगी इस रीजन में, और बाकी वो होने लग गए कमज़ोर। उसी टाइम में मद्रास में इस फोर्ट बनाया सेंट जॉन ने। मसूलीपट्टनम उस टाइम में इंग्लिश सेटलमेंट का हेडक्वार्टर हुआ करता था साउथ India में। मसूलीपट्टनम को बदल के मद्रास लेके गए, और जो दो प्रेसिडेंसी टाउन थे वो बॉम्बे, मद्रास, कलकत्ता में शुरू हुआ और कलकत्ता इनका कैपिटल बना। अब ये देखिए, अभी एक बेसिक मिस्टेक देखिए, जो पोर्टुगीज थे इतने टाइम से थे, लेकिन सारा फोकस अपना उन्होंने वेस्टर्न कोस्ट पे रखा, एक ही जगह एकत्रित रहे। इंग्लिश ने भाई कहाँ कलकत्ता, कहाँ मद्रास, कहाँ आगरा, अहमदाबाद, हर जगह फोकस किया, अपने आप को स्प्रेड आउट किया। तो अलग अलग रीजन्स में, अलग अलग एरियाज में इनकी इनकी प्रेजेंस थी, लेकिन तब भी मोस्टली ये ट्रेड ही कर रहे थे जब तक वहाँ पे स्ट्रॉन्ग आपकी मुगल अंपायर थी। उसके बाद उसी टाइम में मुगल अंपायर का डिक्लाइन स्टार्ट हुआ और 1715 में जॉन सरमन के, के थ्रू एक पूरा मिशन भेजा गया फारूक सियार के पास। फारूक सियार वीक लीडर, तो इनको थोड़ा सब्जबाजी दिखाई गई कि भाई आपको ये मिलेगा वो मिलेगा। इन्होंने कहा चलो भाई जाओ ऐश करो। इन्होंने उनको एक क्या दे दिया, फेमस फरमान दिया, जिससे इनको प्रिविलेज मिल गया बंगाल, गुजरात और हैदराबाद में व्यापार करने का। और उससे पहले जो गोलकंडा के सुल्तान थे 1632 में ऑलरेडी इनको गोल्डन फरमान दे चुके थे। याद रखिए गोल्डन फरमान मिला था कहाँ से, वो मिला था सुल्तान ऑफ गोलकंडा से। और उसके बाद फारूक सियार ने इनको अलग फरमान दिया था जो था Magna Carta of the company, जिसने कंपनी को स्थापित कर दिया था, क्योंकि एक मुगल अंपायर से फरमान मिलना मतलब बेहतर पोजीशन में है आप। और कंपनी को दस्तक मिले गए थे कि वो आप पास दे सकती हैं कि अगर गुड्स कोई ट्रांसपोर्ट होगा तो उसके लिए। और ये ज़्यादा ज़रा इनको ज़मीन किराए पे मिली। अब याद रखिए ब्रिटिशर्स जो कर रहे हैं इस दस्तक मिलने के बाद, ये जो मैग्ना कार्टा लाइसेंस मिला, एक पॉइंट ऑफ टाइम पे पोर्टुगीज चाहते थे कि नेवल एरिया में उनका ऐसा कंट्रोल हो, ये नेवी से आगे बढ़ के ज़मीन में घुस गए। ठीक है, हैदराबाद में इनको प्रिविलेजेस मिल गए, ड्यूटी नहीं देनी पड़ गई। दस हज़ार रुपये के सेटलमेंट पे इनको कोई ड्यूटी नहीं देनी थी सूरत में। और बॉम्बे में जो कंपनी के बनाए हुए कॉइन्स थे वो चलने लग गए, और पूरे India में जो ये मुगल अंपायर थी उसमें इनके कॉइन्स चलने लग गए। ये सब हुआ था फारूक शियार के टाइम में। तो जो गोलकुंडा का किस जो सुल्तान ने जो इनको दिया था गोल्डन फरमान, वो तो था, लेकिन असली फरमान ये फारूक शियार वाला था, क्योंकि इसने कंपनी को पूरी तरह India के हिंटरलैंड तक में घुसने का ऑप्शन दे दिया। अब आप देखिए कि ये बात हो रही है कैसे कैसे ब्रिटिशर्स India में स्थापित हुए। अब आपको याद पता चल रहा है क्या डिफरेंस था, किस टाइम में वो आए, कंपेयर करिए। और उसी पॉइंट ऑफ टाइम में इन्होंने बाकी देश, बाकी जो, अ, लड़ाइयाँ लड़ी उन सबको जीत लिया। नेवीज़ को हराया, चाहे वो पोर्टुगीज़ हो, चाहे वो फ्रेंच हो, चाहे वो डेन्स हो, चाहे डच हो, क्योंकि इनकी नेवल ट्रेडिंग कंपनीज जो थी वो थी प्राइवेट कंपनीज। प्राइवेट कंपनीज के पास अपना प्रॉफिट मोटिव होता था, ज़्यादा बेहतर तरीके से ये कंट्रोल कर पाए और इनके पास नेवल सुपीरियॉरिटी थी। उस पॉइंट ऑफ टाइम पे ब्रिटिशर्स के पास बेहतर नेवी थी, बेहतर मशीनरीज थी और साइंस एंड टेक्नोलॉजी में काफ़ी इन्वेस्टमेंट हुआ था। वहाँ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हो चुका था और बाकी देशों में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन बाद में शुरू हुआ। औद्योगिक क्रांति पहले हो गई थी ब्रिटेन में, तो वहाँ मशीनें थी, चाहे स्पिन जेनी की बात कर लें, स्पिनिंग व्हील की बात कर लें, इनकी मिलिट्री डिसिप्लिन थी, बेहतर औजार थे उनके पास, हथियार बेहतर थे और बेटर स्ट्रेटेजिशन थे, टैक्टिक्स बहुत अच्छे थे इनकी लीडर्स के। इन वजहों से ये ज़्यादा स्थापित हो पाए। और उसी टाइम पीरियड ऑफ टाइम में जब 1600-1700 का पीरियड था, India में मुगल एम्पायर वीक हुई, India के किंगडम स्मॉल होते चले गए और जो इंग्लिश हैं उनकी गवर्नमेंट अपने देश में स्टेबल थी, कोई उनको मिशनरी का झोल नहीं था, उनको ज़्यादा रिलीजियस का भी फोकस नहीं करना था। डेट मार्केट शुरू हो चुका था, यानी इन्होंने जो व्यापार था वो जैसे स्टॉक मार्केट वाला सिस्टम है वैसा करना स्टार्ट कर लिया था। और डेट मार्केट्स का इस्तेमाल करके पहले उधार पे पैसे लेते थे, जंग लड़के जब जीत के ट्रेड करते थे तो पैसे वापस कर देते थे। तो इनकी आर्मी के पास फंडिंग को लेके कोई समस्या नहीं रही। तो ये वजह थी जिस वजह से ये ज़्यादा स्ट्रांग होते चले गए और ये फ्रेंच से पहले India में आ गए थे और सही पीक स्वीट मोमेंट पे आए थे इनके लिए जब अपने आप को स्थापित कर पाए। अब एक मैप हम देखते हैं कि भाई ये बातें हो गई, 1700 के आसपास की बात चल रही है। अब हमारे जो, अ, 1700 में तो ऑलरेडी जो है काफ़ी हद तक इंग्लिश भी स्थापित हो गए थे India में। तो देखिए उस टाइम में सिनेरियो क्या था 1700 में, बड़ा अच्छा मैप है ये। 1700 एडी में अगर आप इंडियन सब कॉन्टिनेंट को देखेंगे तो मुगल एम्पायर है यहाँ पर, सूरत, दमन दीव, बसेन, बॉम्बे, ये सब दिख रहा है आपको। यहाँ एक स्ट्रॉन्ग जो है मैसूर का किंगडम है, मदुरै का किंगडम है, वेनाड का किंगडम है, ऊपर अहोम है, ये सब है। ये रीजन्स देखिए, यहाँ पर आपको लगेगा कि इधर ये कोलकाता और पटना यहाँ पे क्यों फैक्ट्रीज बन रही हैं या कासिम बाजार में, क्योंकि बांग्लादेश भी उस टाइम में अलग देश नहीं था, याद रखिए, वो भी India का पार्ट था और वहाँ पे बे ऑफ बंगाल के आसपास हुगली नदी के सहारे बहुत ज़्यादा ट्रेड कर सकते थे। 1600 में सिनेरियो था। अगर आप ठीक इसके कुछ सालों बाद देखेंगे तो मुगल अंपायर धराशायी हो गई थी, मराठा अंपायर पूरी तरह स्ट्रांग हो गए। मराठा देखिए ये अभी भी मुगल्स के अंदर थे यहाँ का रीजन मोस्टली, ये और इंडिपेंडेंट हो गए, ये इंडिपेंडेंट हो गए, इनका स्प्रेड आउट यहाँ से लेकर यहाँ तक फैल गया था। ये फैलते जा रहे थे 1700 के बाद और उसी टाइम ऑफ पीरियड पे ब्रिटिशर्स देखिए ऑलरेडी वो हैदराबाद में भी हैं, आपके हर जगह फैले हुए हैं। तो इस तरह का स्ट्रक्चर था India का। तो जब आप Advent_of_Europeans को देख रहे हैं तो मैप के थ्रू देखिए, अच्छा यूरोपियंस आए पहले 1600 में क्या सिस्टम था, उसके बाद क्या हुआ। और आप एक और मैप देखिए, ये पीरियड हुआ करता था बाद में कि भाई कुछ समय बाद सिनेरियो ऐसा हो गया कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपने आप को स्थापित कर लिया यहाँ बंगाल में, मदुरई में, हैदराबाद में। और कहाँ ये सिनेरियो कि भाई पूरा मुगल अंपायर, पचास साल बाद का सीन देखिए, इधर मराठाज हैं, इधर हैदराबाद के निजाम का शासन है, मैसूर है, हैदर अली है, इधर राजपूत है, इधर अवध का किंगडम है, इधर मुगल डोमेन इतना सा रह गया, ऊपर सिख आ गए, इधर अफगानिस्तान कलात वगैरह सब सिंध अलग अलग हो गए। तो ये सिनेरियो था ब्रिटिश एम्पायर कंपनी का। अब यहाँ देखिए जब पोर्टुगीज आए थे, सॉरी, और जब डेन्स वगैरह आए थे तो अंपायर का स्ट्रक्चर ऐसा था और वो ऐसा ही रह गया। जब जब ब्रिटिशर्स आए तो देखिए इनकी साइज जो ऑलमोस्ट यहाँ के राजा हैं उनके जैसे हो गई, और मराठास काफ़ी कमज़ोर थे कई चीज़ों के मामलों में, उन्होंने ठीक से अपने आप को रूल नहीं किया, इन्होंने अपनी नेवी पे फोकस नहीं किया, इसलिए ब्रिटिशर्स के पास, जो ब्रिटिशर्स कंपनी थी उनके पास और चांसेस थे एरिया कैप्चर करने के लिए, इसलिए काफ़ी इनके पास एडवांटेज मिला। तो ये तीन चार मैप्स आपको क्लियरली पता लगता है कि सिनेरियो कैसा होता चला गया था यहाँ से यहाँ तक। तो इस वजह से ब्रिटिशर्स काफ़ी स्ट्रांगली आगे बढ़े। और यहाँ देखिए, ये आप देखेंगे ना तो आपको वॉर भी समझने में मदद मिलेगी कि भाई आगे जब हम वॉर्स कवर करेंगे ब्रिटिशर्स की जो हुई थी, जो उनका स्ट्रेंथ फैला था, तो कब मगध, अब मराठा, हैदराबाद, मैसूर साथ थे, कब तीनों खिलाफ थे और कैसे कैसे इनकी जंगें हुई, मैप्स के थ्रू समझने की हम कोशिश करेंगे। तो ये थे ब्रिटिश एम्पायर हमने देखा। और एक मैप जो और मैं बताना चाहूँगा, सत्रह सौ, वो तो सत्रह सौ था, सत्रह सौ पिचासी के आसपास वही मैप जो भी आप देख रहे हैं इसको बेहतर तरीके से ऊपर देखा गया था, मैसूर का शासन किधर है, किधर आपके ब्रिटिशर्स का शासन है। ठीक, तो अब हमने ब्रिटिशर्स के बारे में जान लिया। अब हम पहुंचते हैं किसके पास, फ्रेंच लोगों के पास, कि भाई फ्रेंच आए। फ्रेंच इंडिया में आए सोलह सौ चौंसठ में और इन्होंने कंपनी बनाई थी कैंपेन दे इंदस ओरिएंटलेज, और पहली फैक्ट्री इन्होंने भी अंग्रेज़ों की तरह सूरत में स्थापित की। और पौंडीचेरी की शुरुआत सोलह सौ तिहत्तर में करी। तो देखिए उधर बॉम्बे था, उससे पहले गोवा की बात हुई, यहाँ पर बात हो रही है पौंडीचेरी की। पौंडीचेरी बन गया इनका हेडक्वार्टर्स। पौंडीचेरी की लोकेशन देखिए वो थोड़ी सी साइडवेज है, बहुत साउथ में है। जो बॉम्बे में स्थापित है उसके पास बेहतर ऑप्शन है, और उसके अलावा वो कलकत्ता में भी घुस गए हैं तो, और हैदराबाद में भी है। तो तीनों कॉर्नर्स पे ब्रिटिशर्स थे तो उनके पास एडवांटेजेस थे। लेकिन फिर ये लेट आए थोड़ा और पौंडीचेरी सोलह सौ तिहत्तर में बनी और वो इनका हेडक्वार्टर बनी। इन्होंने कोशिश करी कि जो लोकल रूलर्स उस टाइम में स्ट्रांग है, स्ट्रांग रूलर्स कौन कौन से थे इस टाइम में, सत्रह सौ के बाद में हम देख रहे हैं कि स्ट्रांग होते दिख रहे हैं आपको हैदराबाद, स्ट्रांग होते दिख रहे हैं आपको मैसूर, मराठास। तो इन्होंने सोचा कि इनके साथ कोलेबरेट करके जो ऑलरेडी स्ट्रांग ब्रिटिश अंपायर बन रहे हैं यहाँ उसको तोड़ा जाए। और इन्होंने शुरुआती में एटीन सेंचुरी के स्टार्ट में ही कंपीट करना स्टार्ट किया। अब ये देखिए थोड़ा कंफ्यूजन ये होता है, जब एटीन सेंचुरी लिखा होता है तब हम सत्रह सौ की बात कर रहे होते हैं। तो याद रखिए सौ साल, अभी ये इक्कीसवीं सदी है लेकिन हम दो हज़ार बीस में हैं, ठीक है। तो कई लोग कंफ्यूज होते हैं, जब हम सेवनटीन सेंचुरी बोल रहे हैं मतलब सोलह सौ का साल, नाइनटीन सेंचुरी बोले मतलब अट्ठारह सौ से लेके अट्ठारह सौ से लेके अठारह सौ निन्यानवे मतलब ये आपका नाइनटीन सेंचुरी है। एटीन सेंचुरी मतलब सत्रह सौ से लेके सत्रह सौ निन्यानवे, ये क्लियर रखिए कौन सी सेंचुरी की बात हो रही है। जब मैं एटीन सेंचुरी बोलूँ इसका मतलब सत्रह सौ से लेके सत्रह सौ निन्यानवे, नाइनटीन सेंचुरी बोली मतलब अट्ठारह सौ से लेके अट्ठारह सौ निन्यानवे, इस सेंचुरी वाला सिस्टम थोड़ा एक साल पीछे है, याद रखिए, ठीक है। तो एटीन सेंचुरी के शुरुआत में बहुत सी लड़ाइयाँ स्टार्ट हुई ब्रिटिशर्स और फ्रेंच के बीच में। इसमें first Carnatic war, second Carnatic war ये लड़ी गई कार्नेटिक वॉर में, और फिर एक एलेक्स डा चैपल ट्रीटी भी हुआ सत्रह सौ अड़तालीस में।
और इनके बीच में लड़ाइयाँ हो रही थी। इसी पॉइंट ऑफ टाइम में इनके बीच में लड़ाइयाँ कहीं और भी चल रही थी, जो अमेरिका का इलाका था वहाँ। और जो तीसरी कार्नेटिक लड़ाई हुई जहाँ बैटल ऑफ वॉन्डीवॉश हुआ 1758-63 में, जहाँ ब्रिटिशर्स ने पूरी तरह कब्जा कर लिया इस इलाके पे। उसके बाद फ्रेंच को बहुत ही कम कंट्रोल रह गया था इस रीजन में और वो केवल पौंडीचेरी तक लिमिटेड रह गए थे। लेकिन जो मैंने आपको बताया लोकेशन वाइज ये सारी कहानियाँ थी, लेकिन एक और पीरियड ऑफ टाइम में इनके जो कंट्रोल थे इस रीजन में थोड़े से कम हो रहे थे। अब एक बात बताइए मुझे कि पहला कौन गवर्नर था फ्रेंच का? तो पहला गवर्नर हमने देखा फ्रांसिस मार्टिन थे, जो पौंडीचेरी वाला हिस्सा जिन्होंने स्थापित किया था। अब जब हम बात कर रहे हैं सोलह सौ अंठावन में थर्ड कार्नेटिक वॉर हुई, और उससे पहले आपको याद कैसे रहेगा भाई, ये भी तो बड़ा इंपॉर्टेंट है ना। 1740 में पहली, सत्रह सौ उनचास में पहली, इसी पीरियड ऑफ टाइम में आप देखेंगे India में हुआ था भयंकर अटैक नादिर शाह का। 1761 में कुछ हुआ था, याद है आपको? सत्रह सौ इकसठ, सत्रह सौ इकसठ में हुई थी थर्ड बैटल ऑफ पानीपत, ठीक है। इसके ठीक चा-, पाँच साल बाद मराठास धराशायी। सेकंड कार्नेटिक वॉर के बाद थर्ड कार्नेटिक वॉर इन्होंने लड़ी 5863 में। 5863 में इन्होंने हरा दिया फ्रेंच पावर को कंप्लीटली, नेवी ने धराशायी कर दिया, मतलब वॉन्डी वॉश, पूरा वॉश आउट कर दिया फ्रेंच को। फ्रेंच हार चुके हैं। 1761 में मराठास को अह-, अहमद शाह अब्दाली की आर्मी ने हरा दिया है, ठीक है, वो कमज़ोर पड़े हुए हैं। और इस पीरियड ऑफ टाइम के पास इनको दिखा मुगल कमज़ोर हैं, मराठास कमज़ोर हैं, फ्रेंच बाहर हो चुके हैं, यहाँ से उन्होंने कब्जा करने सीजन पे स्टार्ट किया। तीन कार्नेटिक वॉर्स के बाद पूरी तरह इनकी रीच बढ़ चुकी थी। इसी पीरियड ऑफ टाइम में ऑलरेडी ये आपका, अ, 1757 हो चुका था, यानी आप बंगाल कैप्चर कर चुके थे। आपने एक तरह से, अ, 1761 में देखा मराठास को धराशायी होते हुए, तो इनकी पावर लगातार बढ़ती हुई चली गई और ये और ज़्यादा अपने आप को स्ट्रेंथन करते चले गए। नादिर शाह वगैरह आ चुके, बैटल ऑफ करनाल हो चुकी है। नादिर शाह seventeen thirty nine, thirty, seventeen thirty eight, thirty nine में आए थे। बैटल ऑफ करनाल हुआ था 1739 में। तो मराठा पावर तो बिल्कुल ही खत्म है, मुगल खत्म हो चुके हैं, मराठा खत्म हो चुके हैं, रीजनल किंगडम्स वीक हैं। उस पॉइंट ऑफ टाइम पे इसका फ़ायदा उठाया था ब्रिटिशर्स ने फ्रेंच को भी वाइप आउट करके। लेकिन इसके बाद इसी पीरियड ऑफ टाइम में हम देख रहे हैं, चलो भाई ये सारे यूरोपियंस India में आए, इसको अगर आप शॉर्टकट में याद करना है तो तीन मैप मैं आपको बता रहा हूँ। एक तो पहले यहाँ से आप देखिए कहाँ कहाँ पे कौन सी फैक्ट्रीज थी वो याद कर लीजिए, कौन कौन से रूलर्स थे वो याद कर लीजिए जो आप मैप पे देख सकते हैं। और यहाँ भी हमने कोशिश करी है, ये एक मैप है जहाँ आपको दिखता है कि कहाँ कहाँ पर किन की रीच थी। तो चंदनगर में किसका था, कौन कहाँ का वायसराय था, ये इन मैप्स के थ्रू आप देखेंगे। और अगर आप मैप खुद से खुद का एक ड्रॉ करके बना पाते हैं कि भाई क्या स्ट्रक्चर था, तो India कुछ ऐसा दिखता था ना, कहाँ पर कौन सी फैक्ट्री, आप सिर्फ हैंड ड्रॉ करके बना पाएँ तो आप बेहतर सिनेरियो में होंगे उसको याद करने के, ठीक है। ये बात हो गई, यूरोपियंस India घुस गए तो एक जो अंपायर थी जो इस तरह दिखा करती थी, ठीक, जो मुगल अंपायर थी पूरी तरह धराशायी हो चुकी थी। और उसी टाइम में समस्या स्टार्ट हुई मुगल अंपायर्स की, और तब शुरू हुआ क्या प्रॉब्लम्स थी मुगल्स के पास कि क्यों यूरोपियंस इतने India में आ गए। सबसे पहली बात कि औरंगजेब का जब रीन खत्म हुआ 1707 के बाद, मुगल पूरी तरह ख़त्म हो गए अठारह सौ अट्ठावन तक, क्योंकि जो औरंगजेब की पॉलिसी थी काफ़ी मिसगाइडेड थी। औरंगजेब, जैसे मैंने बोला, जो भी क्रूर शासक था, जिसने भी रिलीजन पे ज़्यादा फोकस किया India में, वो ज़्यादा समय तक रूल नहीं कर पाया। तो क्योंकि इनकी स्टेबिलिटी कम हो गई, रीजनल रूलर्स जो काफ़ी खुश थे इससे पहले, चाहे वो मराठास हों, चाहे वो आपके राजपूत हों, वो सब अलग अलग होने स्टार्ट हुए। मोहम्मद शाह एक स्ट्रॉन्ग रूलर बने थे उनतीस साल के लिए, काफ़ी समय उनका रहा, पर वो उतने स्ट्रॉन्ग लीडर नहीं थे in terms of safeguarding the Mughal empire. और नए स्टेट बने, बंगाल के गवर्नर ने अपना खुद का अलग हिस्सा बना दिया, अवध के गवर्नर अपना खुद का राजा बना के बैठ गए। तो ये कहानी हो गई। और इसके बाद कई सारे वीक रूलर्स आए औरंगजेब के बाद। बहादुर शाह, शाह, शाह बेखबर जिन्हें कहते हैं कि इनको कोई खबर ही नहीं थी अंपायर में क्या हो रहा है, और इनकी मृत्यु तिरसठ में हो गई। उसके बाद इनकी खास बात यह थी कि ये बहादुर शाह ने काफ़ी पैसिफिस्ट पॉलिसी फॉलो की सबको लेके, चाहे वो जाट्स हों, मराठास हों, राजपूत हों। एक ही प्रॉब्लम थी कि इन्होंने इन्होंने इसके बाद जो रूलर्स आए थे जहांदार शाह, उन्होंने जजिया को भी हटा दिया था, इजारा इंट्रोड्यूस किया, लेकिन ये सब काफ़ी वीक रूलर्स थे। और इसी टाइम में फारूक सियार सत्रह सौ तेरह सत्रह सौ उन्नीस में थे, और फारूक सियार को पता लग गया कि भाई मुगल अंपायर कमज़ोर होती जा रही है, मराठास, राजपूत, हैदराबाद, अवध, बंगाल, ये सारा हमारे हाथ से निकल रहा है। और इन्होंने कहा कि भाई नहीं चलो अंग्रेज़ आए हमें कुछ पैसे दे रहे हैं तो इनके साथ ट्रीटी कर लेते हैं, इनके पास अच्छी आर्मी भी है, वादे भी किए गए इनसे। तो उन्होंने कहा चलो भाई आप एक फरमान ले लो हमसे। तो वहीं पे उन्होंने बेहतर उनको फरमान मिला, और इसी टाइम में जो रिलीजियस टॉलरेंस थे वो बढ़ाए इन्होंने, लेकिन इनकी मौत हो गई सैयद ब्रदर्स के हाथों। और पहली बार किसी नोबल ने मारा था वहाँ के एम्परर को। देखिए मुगल एम्पायर की खास बात यह थी, वहाँ के जो रूलर्स थे, एम्परर थे, वो काफ़ी स्ट्रांग थे। यानी वो जो उनके नोबल्स हुआ करते थे, जो मंत्रिमंडल या जो जो आपके महल के लोग थे, वो उतने स्ट्रांग नहीं थे। राजा हमेशा अपना वर्चस्व बना के रखता था, लेकिन धीरे धीरे वो कम होना स्टार्ट हो गया आफ्टर मुगल, आफ्टर औरंगजेब, इसलिए इनकी डिक्लाइन हो गई। और इसी चक्कर में जाते जाते इन्होंने तीन फरमान दे दिए ब्रिटिशर्स को, और वहाँ से ब्रिटिशर्स की का मैग्ना कार्टा था सत्रह सौ सत्रह वाला। इसके बाद रफ़ी उद दजरात हुए, जिन्होंने सबसे कम पीरियड में रूल किया। फिर रफ़ी उद्दौला हुए, जो ओपियम के ऑडिट थे, इनको गांजे की आदत थी। फिर हमारे मोहम्मद शाह रंगीला साहब आए, ये भी काफ़ी टाइम रहे थे, लेकिन इनका शासक लंबा चला, लेकिन इन्होंने कुछ किया नहीं। इसी की पीरियड ऑफ टाइम में जब हम देखते हैं मोहम्मद शाह रंगीला सत्रह सौ उन्नीस सत्रह सौ अड़तालीस के बीच में ही आपके सारे अलग अलग होते चले गए। हैदराबाद अलग हो गया, निज़ामुल मुल्क ने बना लिया, बाजीराव ने दिल्ली पे कब्जा कर लिया था, हमला कर दिया था, बैटल ऑफ करनाल हुआ, नादिर शाह ने मुगलों को हरा दिया और नादिर शाह ने पूरा कब्जा कर लिया और लूट लिया पूरी दिल्ली को। फिर बहुत से ऐसे वीक रूलर्स आए, Shah Alam one, Alamgir, Shah Alam two, third battle of Panipat हुई, बैटल ऑफ बक्सर 1765, जिसने पूरी तरह स्थापित कर दिया ब्रिटिश सुप्रीमेसी को ऑन India. इसके बाद इन्होंने बंगाल की, बिहार की दीवानी दे दी, उड़ीसा की दीवानी दे दी टू ब्रिटिशर्स। देखिए कुछ वॉर्स बहुत इंपॉर्टेंट है इंडियन मॉडर्न हिस्ट्री में। आपने मेडिवल में ऑलरेडी मुगल वॉर्स के बारे में पढ़ लिया होगा, बैटल ऑफ पलासी पढ़ा होगा, ये आपको बैटल ऑफ बक्सर पढ़ा होगा, जहाँ स्टैब्लिश होगी ब्रिटिश एम्पायर। इसके अलावा इस पीरियड में बैटल ऑफ वांडीवाश, जहाँ फ्रेंच खत्म हुए, बैटल ऑफ बीदर, जहाँ डच खत्म हुए।
फिर आपका जो अलग अलग इलाकों में अलग अलग जो आपके वॉर्स ब्रिटिशर्स की थी, जो श्रीरंगपट्टनम की ट्रीटी हुई, जो हैदराबाद वाला केस था, वो हम आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन ये मेन एरियाज थे। और इसके बाद जो वीक रूलर्स औरंगजेब के अकबर टू आए, जिन्होंने टाइटल दिया राजा का टू राज, राजा राम मोहन रॉय, बहादुर शाह जफर, जो आखिरी मुगल रूलर थे। यहाँ आप देखिए इन पे जो क्वेश्चंस बन सकते हैं, स्टेट पीसीएस में बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है, रंगीला बादशाह किसे कहता, कहता है और बैटल ऑफ बक्सर किसके अंदर हुई। तो वो जब बैटल ऑफ बक्सर पढ़े तो आपको पता है कि बैटल ऑफ बक्सर के टाइम में आपका रूलर कौन थे, शाहजहां थे या शाह आलम थे, आलमगीर थे या कौन थे। तो ये जो रूलर्स की लिस्ट है ये आप अगर आप टेबल ऑफ फॉर्म में बनाए, आपकी बुक में ऑलरेडी दिया हुआ है, वहाँ से भी आप इसको कर सकते हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट वॉर्स याद रखिए, इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी याद रखिए, उनके आसपास घुमाइए चीज़ों को। अब नादिर शाह का इन्वेजन याद रखिए, इन्होंने बैटल ऑफ करनाल लड़ी 1739 में, ब्रिटिशर्स को हरा दिया, लाहौर कैप्चर कर लिया, दिल्ली को लूट लिया, इंडस का पूरा इलाका कैप्चर कर लिया। आपका सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो याद रहेगी आपको, जो पिकॉक थ्रोन है काफ़ी प्रचलित था, वो लेके चले गए थे, कोहिनूर लेके चले गए थे। फिर अहमद शाह अब्दाली ने अटैक किया, इसके बाद जो इनके सक्सेसर थे इन्होंने पानीपत की लड़ाइयाँ लड़ी और मराठास को हरा दिया। तो उससे और ज़्यादा वीक होता चला गया शासन, और जो एक लॉ की कमी थी वहाँ, रूलर के जाने के बाद, औरंगजेब के बाद एक सेंट्रल रूलर नहीं हुआ, और जो इनकी रिलीजियस पॉलिसी थी, इनकी जो दक्कन में पॉलिसी रही, जो इनका सेटअप था कि ये मराठास को कंट्रोल नहीं कर पाए, और ईरानी और दुर्रानी किंगडम्स का अटैक इनके ऊपर होता रहा वाया अफगानिस्तान, तो इन सभी चक्करों में ये काफ़ी वीक होते चले गए और कंप्लीटली डिक्लाइन हो गया मुगल्स का। और इसी टाइम में देखिए मुगल का जो ये थोड़ा चैप्टर में ठीक से अब आपको एक्सप्लेन करने के लिए बहुत डिटेल में जाना पड़ेगा, जो आप अगर आप मेडिवल हिस्ट्री पढ़ेंगे तो वहाँ ऑलरेडी आपको कवर कराया गया है कि कैसे जो इनका स्ट्रक्चर था मनसबदारी सिस्टम और जो रीजनल रूलर्स थे वो इनकी बात मान लेते थे, चलो भाई मुगलों के अंदर ही हमें वो राज किया करते थे, इनको अपनी सेना और कुछ टैक्स भेजा करते थे। लेकिन जैसे जैसे उन्हें दिखा कि जो एम्परर है वो वीक होता जा रहा है और जागीरदारी का सिस्टम जो ऑलरेडी चला था, मनसब जिनके पास थे, वो सबको लगा कि भाई हम खुद को अलग कर लेते हैं, हम अकेले अक-, खुद के हमारे एस्पिरेशन हम खुद का अपना राज स्थापित कर लेंगे। और जो ज़मींदार वगैरह थे वो हेरिडिटरी बनते चले गए और उनके पास वंशानुगत जो संपत्ति थी बढ़ती चली गई, तो वो और ज़्यादा अपने आप को एक्सप्रेस करने लग गए। और जो खलीसा लैंड था वो अब कम पड़ गया था, लग्जरियस लाइफस्टाइल था राजाओं का, जबकि टैक्स इनको मिलते नहीं थे क्योंकि रीजनल रूलर अलग अलग हुए थे, वो टैक्स दे नहीं रहे थे, तो उनका ख़जाना खाली था और तमन्नाएं बहुत सारी थी। इस वजह से, से जो ब्रिटिश अंपायर भी आ गई थी, मुगल अंपायर और ज़्यादा दुखी होनी और कमज़ोर होनी स्टार्ट हो गई। और कई सारे जो प्रोविंसेस थे मुगलों के वो आज़ाद हो गए, अवध, हैदराबाद, बंगाल, बंगाल किसके अंदर मुर्शिद कुली खान, हैदराबाद किसके अंदर निज़ामुल मुल्क या किल्ज खान जिसे हम कहते हैं, अवध सादत खान या बुहारन मुल्क के अंदर में। इंडिपेंडेंट किंगडम में क्योंकि जो उनकी डिस्टेबलाइजेशन थी वो बने, और कई सारे, अब चाहे जाट बने हो चुरामन बदन सिंह के अंतर्गत, सिख्स का अलग बन गया, मराठास, रोहिलखंड, रोहिलखंड किसके बाद द्वारा शुरू किया गया था? रोहिलखंड आपके मोहम्मद खान बंगश काफ़ी प्रसिद्ध हैं, इन्होंने अपना यहाँ रोहिलखंड के हिसाब आसपास जो पठान आए थे अफगानिस्तान से, उनका एक कबीलाई इलाका था वो उन्होंने कैप्चर कर लिया।
रोहिलखंड के आसपास, जो कुमाऊं गंगा के आसपास पड़ता था। फिर फर्रुखाबाद में अपने मोहम्मद खान बंगश, वो उन्होंने कब्जा कर लिया। सॉरी, मोहम्मद खान बंगश तो फर्रुखाबाद वाले थे, रोहिलखंड तो अलग हो गया। रोहिलखंड तो आपके अली मोहम्मद खान ने इस्टेब्लिश किया था। तो रोहिलखंड, ये नाम याद रखिए, थोड़े से कंफ्यूजिंग होते हैं, इसलिए आप भूल सकते हैं, मैं भूल गया खुद अभी थोड़ी देर के लिए। रोहिलखंड, फर्रुखाबाद, अवध, हैदराबाद, बंगाल, कौन कौन किस किस रीजनल किंगडम के अंदर था, इसकी लिस्ट बना लीजिए, वहां से याद आपको बेहतर रख पाएगा। इंपॉर्टेंट रीजन तो हम कवर करेंगे ही करेंगे। हैदराबाद के सबसे पहले फाउंडर थे अशफ जाह, जिसे खिल्च खान भी कहते हैं, इस घर से थे आसफ जाह हाउस ऑफ हैदराबाद, खिल्च खान नाम था इनका, नाम निज़ामुल मुल्क भी था। इन्होंने शकरखेड़ा के युद्ध में मुबारक मुबारज खान को हराया, जो दक्कन के वायसराय थे, और पूरी तरह दक्कन पे कंट्रोल कर लिया। अब दक्कन शब्द असल में आता है संस्कृत शब्द दक्षिण से, दक्षिण को संस्कृत में दक्षिण कहते हैं, तो वो इसको दक्कन बोलते थे। तो वहाँ से दक्कन पे हैदराबाद का इलाका इन्होंने कब्जा करना स्टार्ट किया। पहले ये दीवान थे, इनका नाम था निज़ामुल मुल्क। उसी पीरियड में अवध में सादत खान का शासन हो गया। सादत खान एक शिया थे, इनको बुरहान उल मुल्क कहते थे। तो ये आपका रीजन था अवध का। यहाँ पर आपके बुरहान उल मुल्क आ गए। ऊपर लाहौर अमृतसर के पास आपके सिख बैठे हुए हैं, इधर आपके जाट आ गए चूड़ामन बदन सिंह। यहाँ आपका गुजरात का रीजन है जो अब राजपूतों के अंदर आ रहा है, और ये राजस्थान वाला। बंगाल में आपका और शासन है, यहाँ आपका निज़ामुल मुल्क, यहाँ आपका बुरहानुल मुल्क, किधर? अवध में। बंगाल में आपके ऑलरेडी सत्रह सौ के संतावन में बात करें तो भाई सिराजुद्दौला वगैरह तो आ ही चुके हैं, ये कहानी और ही अलग हो गई। तो इस तरह आपका जो डिवीजन है इस तरह दिखता है। बंगाल में मुर्शिद कुली खान है, सिराजुद्दौला, अलीवर्दी खान अलग अलग। मैसूर में आपके वोडेयार थे, बाद में हैदर अली आ गए, और वेस्टर्न घाट से लेकर ईस्टर्न घाट्स का रीजन इनके कब्जे में आ गया। तो इस तरह आप देख रहे हैं जो फिर केरला में मर्तांड वर्मा ने अपना स्टैब्लिश किया in kingdom under Travancore as head capital. Marthanda Varma का था केरल, मैसूर, अवध, बंगाल, ये सारे आपको क्लियर हो गए। जाट्स ने चूड़ामन बदन सिंह के अंदर ये स्टार्ट हो गया भरतपुर के आसपास जो इलाका था सेंट्रल इंडिया में। और फिर सूरजमल इसके सबसे फेमस थे जिन्होंने काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंट एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम दिया। इनके मेन इंपॉर्टेंट स्टेट थे गंगा, चंबल, आगरा, मथुरा, मेरठ और अलीगढ़। और हालांकि जब सूरजमल की मृत्यु सत्रह सौ तिरसठ में हो गई उसके बाद ये काफ़ी स्ट्रांग हो गए और ये काफ़ी काफ़ी वीक हो गए और छोटा छोटे इलाकों पर इनका कब्जा रह गया। लेकिन जाट्स आपको भरत सिंह के पास क्या है, भरतपुर में आपको कालादेव नेशनल पार्क याद है, मतलब इसे ईस्टर्न गेट ऑफ राजस्थान में कहते हैं भरतपुर को। तो भरतपुर से आ, में एक स्ट्रॉन्ग शासन इनका बना था। आगरा और पूरे रीजन मेरठ वगैरह का हिस्सा इन्होंने मथुरा तक, भरतपुर से लेकर मथुरा और आगरा पूरा रीजन इनके कंट्रोल में था, जो बाद में किसके बाद डिक्लाइन हुआ, सूरजमल की मृत्यु के बाद।
तो ये इस टाइम में यहाँ थे। अब देखिए जाटों को आपको याद करना है, जाट शासन आप याद करिए भरतपुर के पास इनका शासन मेन था, यहाँ से स्टार्ट किया था। स्टेट ऑफ भरतपुर में जाटों का शासन शुरू हुआ था, जो आपको दिल्ली से लगभग डेढ़ सौ दो सौ किलोमीटर है, जहाँ पर आपका कालादेव नेशनल पार्क है। अवध आपको याद रहेगा, मुझे उम्मीद है। बंगाल आपको याद रहना चाहिए। आपको क्या याद नहीं रहेगा तो रोहिला खंड याद नहीं रहेगा, फर्रुखाबाद याद नहीं रहेगा, तो ये सब याद रखिए क्योंकि मराठास वगैरह बार बार आएंगे, लेकिन जो कम आते हैं वो आपको कम याद रहेंगे। सिखों का आपका क्लियरली पता है कि Sikh Sikh kingdom was started by Guru Gobind Singh, वो पूरा रीजन अलग अलग मिसल थे। आपको आगे अभी और डिस्कस करेंगे हम, जहाँ बंदा बहादुर की बात आती है, फिर आपके रंजीत सिंह की बात आती है, ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग लीडरशिप थे। लेकिन 1708 में बंदा बहादुर को ने, ने अज्यूम की थी लीडरशिप, उनकी मृत्यु हो गई थी, तो यहाँ पर बड़ा विवाद हुआ था और सिखों की समस्या हमेशा रही मुगलों के साथ भी। और बाद में एक स्ट्रॉन्ग किंगडम बना था सिख किंगडम इस पूरे नॉर्दर्न India में, लेकिन ये भी बाद में रंजीत सिंह के बाद स्टैब्लिश अपने आप को नहीं रख सका। ये भी हम और डिटेल में पढ़ेंगे। और रंजीत सिंह असल में किस आ, मिस्ल के पार्ट थे, तो ये थे शुकर चकिया मिस्ल। ये क्वेश्चन आपको पता होनी चाहिए, आजकल थोड़े यूपीएससी में मूड बदल जाता है कि कभी भी कुछ क्वेश्चन आ जाए, तो ये आप याद रखिए किस मिस्ल के थे। ट्रीटी ऑफ अमृतसर हुई थी जहां इन्होंने ब्रिटिश राइट्स मान लिए थे सतलज नदी के बाद, और पूरी आर्मी मूव करनी स्टार्ट करी थी। इन्होंने अपनी आर्मी मॉडर्नाइज काफ़ी करी थी। एक पॉइंट ऑफ टाइम में एशिया की second most modernise army after Japan कहा जाता है कि रंजीत सिंह के अंदर थी, जो इन्होंने बाद में जो जिसका जिसकी शुरुआत में इतनी ज़्यादा वैल्यू थी कि ब्रिटिशर्स भी इनसे पंगे लेने में डरते थे। जब तक जब तक ये रहे तब तक ब्रिटिशर्स भी इनके खिलाफ ज़्यादा उग्र नहीं हुए। डिटेल में हम आगे अगले चैप्टर में पढ़ेंगे, अभी मैं बेसिक इंट्रो दे रहा हूँ। मराठा इस टाइम में थे जो कि पेशवाज के अंदर रूट में थे, जिन्होंने मालवा गुजरात पूरा रीजन के कंट्रोल में हुआ करता था, बड़ौदा से लेके आपका अहमदाबाद सब रीजन महाराष्ट्र के काफ़ी काफ़ी इलाकों में। और कहा जा रहा था कि यही कहा जाता है कि यही अगले साम्राज्य भारत में बनाने की कैपेसिटी रखते थे, लेकिन थर्ड बैटल ऑफ पानीपत के बाद काफ़ी कमज़ोर पड़ गई है और अपनी जो पावर है उसको एक्सपेंड नहीं कर पाए, जिस वजह से ब्रिटिश शासन और ज़्यादा स्टैब्लिश हो गया। अगर मराठा स्ट्रांग होते तो शायद India में ब्रिटिशर्स नहीं होते। फिर बात आती है रोहिलाखंड फर्रुखाबाद की, तो इसमें मोहम्मद खान बंगश की बात आती है, जो बंगश पठान थे, अफगान से आए थे। अली मोहम्मद खान ने शुरू कर दिया भाई कि अपना इलाका कहीं स्टैब्लिश करें, तो इन्होंने रोहिलाखंड का इलाका ढूंढा, जहाँ पे इन्होंने अपना रोहिलाज प्रचलित है, रोहिलाखंड में इन्होंने अपना किंगडम को स्टैब्लिश किया। बाकी फर्रुखाबाद में आपके फिर मोहम्मद खान बंगश, वो भी अफगान थे, इन्होंने वहाँ पर अपना शुरू किया इलाका। फारूक शहर के अंदर ही इसी टाइम में ये भी स्टैब्लिश हो गए। तो आपके Farrukhabad, Rohilkhand, Jats of Bharatpur, Marathas in your Gujarat Maharashtra, Awadh में आपके और हैदराबाद में और सिखों का शासन, आप देख रहे हैं कितना ज़्यादा डिवीजन है उस पूरे पीरियड में। और यहीं पर उस टाइम में आपके जो यूरोपियन है वो आए थे और क्या इम्पैक्ट हुआ, धीरे धीरे ब्रिटिशर्स ने ये करके सबको कैसे हराया वो हम आगे कवर करेंगे। ये बात हो गई। अब बात करते हैं, एक टर्म है कोलम्बियन एक्सचेंज की, कि हमने देखा भाई इतने सारे लोग आए, इधर गए उधर गए, उसी टाइम में वो ब्रिटिशर्स वगैरह और ये पोर्टुगीज़ वगैरह, वो ब्राज़ील वगैरह भी जा रहे हैं। तो क्या कहानी थी? एक पीरियड है यहाँ पे, इसे कहते हैं हम कोलम्बियन एक्सचेंज। कोलम्बियन एक्सचेंज का मतलब होता है यहाँ पे एक ही पीरियड ऑफ टाइम में इतनी सारी क्रॉप्स वगैरह सब आई गई। जब यूरोप के जो रूलर्स थे काफ़ी ज़्यादा कोशिश में थे कि हम और ज़्यादा अपने आप को स्प्रेड आउट करेंगे, अलग रीजन्स तक जाएंगे, तो इन्होंने खोजा और खासतौर पे जो अमेरिकाज थे, America, North America, South America, वहाँ पर कनेक्शन नहीं था बाकी दुनिया का, तो उसे न्यू वर्ल्ड कहते हैं। तो जब कोलंबस ने उस जगह खोजा, उसके बाद यूरोप से लोग वहाँ जाने स्टार्ट हुए और वहाँ की चीज़ों को यूरोप लाना शुरू किया। उस टाइम में कई चीज़ों का आदान प्रदान हुआ, उसे कहते हैं exchange of food crops, exchange of ideas, even exchange of disease. बीमारियाँ भी फैली, नई बीमारियाँ वहाँ, क्योंकि ये कभी यूरोप और इस तरह के इलाकों से मिले नहीं थे तो वहाँ कुछ बीमारियाँ भी नहीं थी, लेकिन अपने साथ ये बीमारियाँ भी लेके गए, अपने साथ इन्वेजिव स्पीसीज भी लेके गए और वहाँ की क्रॉप्स भी लेके आए। तो इसी बात में जो वहाँ पे मान लीजिए पहले चीनी नहीं थी, तो वहाँ घोड़े, चीनी, नई नई बीमारियाँ जो थी वो लेके गया कोलंबस वहाँ, और वहाँ से लेके आए क्या, टोबैको, चॉकलेट, पोटैटो, ये सब पुराने, उसे कहते हैं new world and old world. New world जो इन्होंने बाद में खोजा था, जिसे कहते हैं साउथ अमेरिका या नॉर्थ अमेरिका, ओल्ड वर्ल्ड मतलब पुराना आपका यूरोप और एशिया, अफ्रीका का रीजन जो पहले से लोगों को पता था इस, इस साइड वाले। तो ये यहाँ से अपनी चीज़ें लेके गए और वहाँ से ये कई चीज़ें लेके आए। तो जो old world to new world आया वो था sugar, coffee, wheat, cotton, barley, rice. और जो गया वो था avocado, cashew, cocoa bean, maize, potato, tobacco, ये सब। इसी चक्कर में कहते हैं कि पोर्टुगीज़ भारत में आलू लेके आए थे, तो आलू पराठा खाइए तो आप याद रखिए पोर्टुगीज़ शासन आए। इंपॉर्टेंट रूलर कौन कौन से हैं, क्या वजह थी इनकी डिक्लाइन की। और ब्रिटिशर्स का तो आपको पता होना ही चाहिए कि भाई इतने साल रहे, इतने दिन हम पे राज कर लिया कि लड़ाइयाँ हमें 200 साल लड़नी पड़ी उनके खिलाफ। इस टाइम में सोशो इकोनॉमिक कंडीशंस क्या थी? एग्रीकल्चर बैकवर्ड था, किसानों की हालत बहुत ख़राब थी। और किसानों की हालत ख़राब क्यों थी? क्योंकि जब भी शासन किसी एक व्यक्ति का होगा तो अगर स्ट्रांग रूलर है, अंपायर काफ़ी स्ट्रेंथन है, तो वो इन्वेस्टमेंट करेगी। जब रूलर खत्म होते चले जाते हैं, नए रूलर्स आते हैं जो एफिशिएंट नहीं होते, तो वो टैक्सेस बढ़ाते हैं और फोकस नहीं करते ग्रोथ पे। इस चक्कर में हम देखते हैं कि यहाँ पे बहुत बुरी हालत थी और एक्सपोर्ट काफ़ी ज़्यादा थे। इसके बावजूद याद रखिए जब ब्रिटिशर्स आए थे या यूरोपियंस आए थे, इंडिया क्यों आए थे? कि भाई उनको सिल्क चाहिए, कॉटन चाहिए, उनको इंडिया के ज्वेलरीज चाहिए, इंडिया के आर्टिसन काफ़ी पॉपुलर थे, काफ़ी चीज़ें इंडिया एक्सपोर्ट करता था, इंपोर्ट इंडिया का बहुत कम हुआ करता था। लेकिन एग्रीकल्चर की हालत खस्ता हाल थी और वो और खस्ता हाल हो गई जब ब्रिटिशर्स का स्थापना इंडिया में हो गया। Cotton, textile, raw rubber, silk, ये सब इंडिया से बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट होता था। वीट, शुगर, पेपर, ये सब एक्सपोर्ट होता था। इंपोर्ट क्या होता था भाई? Coffee, gold, tea, sugar, musk, woollen cloth, ivory, drugs, ये सब चीज़ें जो इंडिया में नहीं मिलती थी वो आती थी बाहर से। लेकिन एक मेजर चीज़ें हार्डवेयर हो, पेपर हो, पेपर्स और प्रेशियस स्टोन्स हो, ड्रग्स हो, वो सब इंडिया से जाती थी।
बाहर। और उसी टाइम India में कई सारे टेक्सटाइल सेंटर्स थे जहाँ के आसपास आप देखेंगे फैक्ट्री स्थापित हुई थी। ढाका, मुर्शिदाबाद, पटना, सूरत, अहमदाबाद, ब्रोच, चंदेरी, बुरहानपुर, जौनपुर, वाराणसी, लखनऊ, आगरा, मुल्तान, लाहौर, मसूलीपट्टनम, औरंगाबाद, चिकाकोले, विशाखापट्टनम, बेंगलोर, कोयम्बटूर, मदुरई, ये सब इंपॉर्टेंट टेक्सटाइल सेंटर्स थे। और आप देखेंगे फैक्ट्री सारी इधर ही स्टैब्लिश हुई थी। शिप बिल्डिंग आपके आंध्र प्रदेश, बंगाल वगैरह में हुआ करती थी। इसी पीरियड ऑफ टाइम अगर आप एजुकेशन में देखें तो ट्रेडिशनल एजुकेशन थी, ज़्यादा फोकस एंशिएंट टीचिंग पे हुआ करता था। हिंदूज हैं तो पाठशाला जाएंगे, मुस्लिम हैं तो मदरसा जाएंगे या मख्तब जाएंगे। फीमेल एजुकेशन कम हुआ करती थी। हायर एजुकेशन के लिए हालांकि कुछ जगह थे, जैसे चतुष्पति थे बिहार में या टोल थे बंगाल में, कुछ एग्जाम्पल। संस्कृत एजुकेशन बहुत ज़्यादा दी जाती थी, जिसके लिए फेमस सेंटर्स दुनिया भर के थे, वो वाराणसी में, तिरहुत में, नदिया और उत्कल। मदरसाज में पर्शियन अरबिक सिखाई जाती थी। और अजीमाबाद पटना में famous centre for Persian learning था, ईरानियन लैंग्वेज जिसे हम कह सकते हैं। तो जो ऑर्डर था वो ऐसा था जो उस टाइम में मॉडर्न चीज़ें India में स्टार्ट नहीं हुई थी, ये अभी तक तलवारों से लड़ा करते थे। मिलिट्री क्राफ्ट जो थी पुरानी वाली चली आ रही थी, नए कुछ मिलिट्री क्राफ्ट शुरू नहीं हुए। हालांकि मुगल्स ने और जो हैदर अली और टीपू सुल्तान ने कुछ हद तक, सॉरी मराठास ने और ये हैदर अली ने शुरुआत करी थी, टीपू सुल्तान ने भी स्पेसिफिकली रॉकेट लॉन्चिंग शुरू करने की, रॉकेट्स का यूज़ करना या कैनन्स का इस्तेमाल करना, पर फिर भी यूरोपियन से बहुत पीछे थे इस मामले में। Society पैट्रियार्कल थी, हिंदू मुस्लिम हो, हिंदूज़ में आपकी पैट्रियार्की ज़्यादा थी, कास्ट सिस्टम काफ़ी रिजिड था। मुसलमानों में शिया सुन्नी कॉन्फ्लिक्ट, शरीफ और अलिफ का विभाजन, शरीफ मतलब जो हाई क्लास है, अलिफ मतलब लो क्लास वाले। वुमेन में पर्दा प्रथा शुरू हो चुकी थी, ज़्यादा बढ़ गई थी मुगल्स के आने के बाद। सती प्रथा थी, चाइल्ड मैरिजेस, पॉलीगेमी, डरी और स्लेवरी भी एक तरह से शुरुआत हो गई थी, जिसमें कि जो नौकर थे उनको वंशानुगत माना जाता है कि भाई ये मेरा नौकर है, इसका बेटा भी मेरा नौकर होगा, ये कहानी थी। लेकिन इस टाइम में थोड़ा सा काम आर्ट एंड कल्चर पे भी हुआ था, जिसमें अगर आप इस पीरियड में देखें तो असद असफुद्दौला ने बड़ा इमामबाड़ा लखनऊ में बनाया, सवाई जयसिंह ने पिंक सिटी में जयपुर में, इसके अलावा पांच ऑब्जर्वेटरी बनाई थी दिल्ली, उज्जैन, जयपुर, बनारस में। जीज मोहम्मद शाही टाइम टेबल बनाया गया ताकि एस्ट्रोनॉमिकल स्टडी की जा सके। पद्मनाभपुरम टेम्पल केरला में बना, जो अपनी आर्किटेक्चर के लिए फेमस है। ये बात हो रही है इस पीरियड ऑफ टाइम भी, जब यूरोपियंस आ रहे थे, जब किंगडम्स टूट रहे थे, तब उससे पहले तो बहुत कुछ हुआ पड़ा था। इसके अलावा आर्ट एंड आर्किटेक्चर में देखें राजपूताना कांगड़ा स्कूल डेवलप हुआ। कांगड़ा स्कूल और राजपूताना स्कूल डेवलप ही क्यों हुआ? क्योंकि मुगल एम्पायर टूट गई तो वहाँ के शासक के पास पैसे ही नहीं है, तो पेंटर कुछ देंगे ही नहीं वो, तो उनको वो अपने रीजनल इलाकों में वापस आ गए जहाँ एम्पायर स्ट्रांग हो रहे थे। उर्दू के फेमस पोएट इस टाइम में आए, चाहे मिर्ज़ा गालिब हों या मीर मीर तकी मीर हों या नज़ीर हों। फिर तमिल में आपके सितार पोएट्री बाय तय्यूवन पर सॉरी तय्यू मनवर काफ़ी स्ट्रांग हो गई। मलयालम में कंचन नामीबियार ने काफ़ी काम किया। पंजाबी में हीर रांझा वारिस शाह ने लिखी इस टाइम में। सिंधी में रिसालो लिखी गई अहमद शाह लतीफ़ के द्वारा। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए कि अहमद शाह लतीफ़ और ये किस पीरियड में थे। तो ये ब्रॉड हमने देखा आज सोशो इकोनॉमिक कंडीशंस को, क्या अराइवल ऑफ यूरोपियंस कैसा हुआ, क्या सिनेरियो था।
इनको समझा, इनको जाना, और मुझे उम्मीद है कि जो हमने शुरू में बोला था कि फोकस आपका किसके ऊपर होना चाहिए, फोकस होना चाहिए why, what, how and when. ये सारी चीज़ें हमने इस चैप्टर की समझी। जो कोर पॉइंट है फैक्ट्रीज है, मैं उम्मीद करता हूँ आप मैप से देखें, कोशिश करें उसको एसोसिएट करने की किसी रूलर से, ताकि ये चैप्टर आपको बेहतर तरीके से याद रह सके। तो ये था आपका पहला लेक्चर सीरीज का। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much and keep on watching OnlyIAS.